Hi everyone, welcome to the Teachers YouTube channel. Reasoning की आज हम मैराथन करने वाले हैं। तो यदि आप स्पेशली अगर आप HTET की तैयारी कर रहे हो या फिर उस एग्ज़ाम की जहां पर REASONING आती है, देखिए HTET की तो मैं आपको लिख कर दे देता हूं, अगर आप इस पूरी क्लास को कर लोगे तो आपके 10 में से 10 मार्क्स आ जाएंगे, यदि आप सच्ची नीयत से कर सकते हो तो। सर होगी कितनी देर की ये क्लास? हो सकता है कि आपकी ये 90 मिनट तक चले, 100 मिनट तक चले, 120 मिनट तक, अभी मुझे कोई इसका आइडिया नहीं है, लेकिन आपको बिल्कुल बेसिक पे आके बिल्कुल ऐसा मानकर कि आप मेरे सामने बैठे हो और आपको कुछ ज़्यादा नहीं आता, तब उस लेवल पे जाके आप लोगों को समझाऊंगा। यदि अभी तक आज तक आपने REASONING के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ा या फिर पढ़ा है आपको कुछ समझ में नहीं आया, तो इस क्लास को देख लो, इस वीडियो को देख लो, आपका कोई भी एग्ज़ाम हो तो अगर आपको समझ में ना आए तब आप मुझे कमेंट में आके बोल देना, बिल्कुल बेसिक तरीके से कराऊंगा, ऐसा लगेगा आपको कि हाँ सर सामने ही बैठ के करवा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस बात की 101% मैं गारंटी देता हूं कि इससे बाहर जो मेथड मैं यहाँ पर करवाऊंगा, इस मेथड से बाहर आपका कोई भी एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। स्पेशली मैं अगेन बोल देता हूँ कि HTET वालों के 10 मार्क्स के आते हैं तो 10 में से 10 इसी क्लास से आपके आएंगे, ठीक है। और अदर एग्जाम के लिए भी काफ़ी बेनिफिट आप लोगों को यहाँ से मिलेगा। तो चलिए हमारा पहला टाइप, साथ साथ में मैंने डेट्स भी दी है कि किस डेट को यह टीजीटी का एग्जाम हुआ था, 4 दिसंबर 2022 को, जिसके अंदर यह क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। हाँ, जस्ट आपकी जो यहाँ पे अंक दिए हैं या फिर जो एक, अ, पैटर्न दिया है, तो आपके जस्ट एक डिजिट चेंज हो सकते हैं, पैटर्न आपको वही मिलेगा। देखिए पूछा गया कि यह जो एक सीरीज है इसमें कौन सा पद गलत है, ठीक है, तो हमें यह डिफाइन करना है। तो हमारे सामने एक बार जब भी आपके सामने इस प्रकार से क्वेश्चन आए तो थोड़ी देर आराम से उसको देखकर 5-10 सेकंड आराम से गहरा सांस लेकर फिर देखा करो। जैसे कि हम एक बात तो यह कह सकते हैं कि यह चढ़ते क्रम में है, मतलब पहले 8, फिर 13, फिर 21, फिर 32, फिर 47, फिर 63 और फिर 83, 83। तो इसमें ऐसा तो कुछ नहीं कि पहले बढ़ा फिर घटा फिर बढ़ा फिर घटा। तो हम इसके लिए बिल्कुल सिंपल लॉजिक पर जाएंगे। क्या सर? तो हम सबसे पहले इनका गैप देखेंगे कि इनके, कि इनके बीच में गैप कितने कितने का है। तो सबसे पहले चलिए हम गैप देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर 8 से 13 पर गया तो हमें देखने को मिला कि 5 का गैप है। 13 से 21 पर गया तो हमने यहाँ पर देखा कि ये 8 का गैप है। अब 21 से 32 पर गया तो हमने देखा कि यहाँ पर ये 11 का गैप है। अब ये 32 से 47 पर गया तो यहाँ हमने देखा 32 से 47 ये आपका हो जाता है 15 नंबर का गैप, ठीक है। इसके बाद 47 से 63 यहाँ हो जाता है आपके 16 नंबर का गैप।
और फिर तिरसठ से तिरासी यहाँ हो जाता है आपका बीस नंबर का गैप। अब हमें देखना है कि यह किस पैटर्न में चल रहा है। देखिए यहाँ बढ़ा था तीन, यहाँ भी बढ़ा आपका तीन, यहाँ बढ़ा आपका चार, यहाँ बढ़ा आपका एक और यहाँ फिर आपका बढ़ा चार। क्या आपको कुछ समझ में आया? देखिए यहाँ से यहाँ पाँच से आठ आपका कितना बढ़ा तीन, और आठ से ग्यारह फिर भी आपका दोबारा से तीन बढ़ा, तो फिर ग्यारह से पंद्रह ये आपका चार बढ़ा, लेकिन पंद्रह से सोलह आपका कितना बढ़ा, जस्ट आपका एक नंबर, और फिर सोलह से बीस अगेन आपका कितना बढ़ गया आपका चार। अगर आप यहाँ पर तीन तीन का हमारा गैप आया था, आठ से तेरह कितना था हमारा पाँच का, और तेरह से इक्कीस कितना था हमारा आठ का, और इक्कीस से बत्तीस ग्यारह, और अगर आप यहाँ सैंतालीस छियालीस के बजाय एक घटा दोगे तब आपका कितना हो जाएगा ये छियालीस, तब हमारा गैप कितने का हो जाएगा यहाँ पे चौदह, क्योंकि पंद्रह था, बत्तीस से सैंतालीस पंद्रह, लेकिन हमने छियालीस कर दिया। फिर आगे क्या आएगा हमारा छियालीस से तिरसठ सतारह, और फिर तिरसठ से हमारा बीस। अगर अब आप देखो इसी उसमें यहाँ पर भी तीन आपका, यहाँ पर भी तीन, यहाँ पर भी तीन, और यहाँ पर भी तीन, और यहाँ पर भी तीन, लेकिन पहले क्या था यहाँ पे पंद्रह था, जिसकी वजह से यहाँ पर आपका गैप चार हो गया और यहाँ पर आपका सोलह आ गया, तब आपका यहाँ पर गैप एक था। तो इस प्रकार से आपको लॉजिक ढूंढने होते हैं। सबसे पहले दोबारा बता देता हूँ कि आराम से क्वेश्चन को देखिए कि क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। हो सकता था कि यहाँ पर दो सीरीज भी चल रही होती, दो सीरीज कैसे साहब कि एक बढ़ते क्रम में और एक घटते क्रम में। तो सबसे पहले हमें यह देखना होता है कि एग्जामिनर कहना क्या चाहता है। चलिए सेम तरीके से कुछ अगला क्वेश्चन है कि अगली श्रृंखला में, इस श्रृंखला में अगला पद क्या होगा, यानी कि जो एक पूरी श्रृंखला दी गई है ये दो सात चौबीस सतहत्तर दो सौ अड़तीस, तो इसमें अगला पूछा है कि इसमें आगे क्या होगा, तो मतलब दो सौ अड़तीस के बाद क्या आएगा ये पूछा है। तो एक बात तो हम बिल्कुल अब कह सकते हैं कि जो ये दिया है दो सात चौबीस सतहत्तर और दो सौ अड़तीस, यह बढ़ते क्रम में है। और अगर आप देखोगे कि यहाँ तो कम गैप, यहाँ इससे थोड़ा सा ज़्यादा, अब थोड़ा सा ज़्यादा और, और ओ अब थोड़ा सा ज़्यादा और, तो यानी कि अगर आपको इस प्रकार की सीरीज दिखाई दे तब आप डायरेक्ट मल्टीपल के साथ जाना, क्योंकि यहाँ देखो आप सत्तर से दो सौ अड़तीस इतना बढ़ तो नहीं सकता, मल्टीपल करके ही आया होगा, यानी गुणा करके ही आया होगा। अगर हम दो की तीन के साथ गुणा कर दें और उसमें एक जोड़ दें तो दो तिया छः और एक सात हो गया, ठीक है। यदि हम सात की तीन के साथ गुना कर दें, दोबारा से करवाता हूँ मैं, पिछली बार हमने क्या किया था, दो गुना तीन प्लस एक, अब की बार हमने क्या किया, चौबीस मतलब सात से चौबीस कैसे बनेगा, ये दो से सात तो बन गया, दो तिया छः प्लस एक, लेकिन सात से चौबीस कैसे बनेगा, सात से चौबीस अगेन वही आप लिखिए कि सात गुना तीन, सात तिया इक्कीस प्लस तीन, ये आ गया, ठीक है। इसके बाद लिखिए आप सतहत्तर, सतहत्तर कैसे बनेगा, चौबीस मतलब कि हाँ चौबीस है यहाँ पे, चौबीस तिया बहत्तर प्लस पाँच, ठीक है। अभी हमें एक पैटर्न समझ में आया कि जो पहला नंबर है वह उसके साथ तीन की मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी तीन से, यहाँ पर भी तीन से, यहाँ पर भी तीन से, लेकिन यहाँ पर एक जोड़ा गया, यहाँ पर तीन जोड़े गए, यहाँ पर पाँच जोड़े गए, तो इस वजह से हम बोलेंगे कि अब सात जोड़े जाएंगे, वही तीन से आपका मल्टीप्लाई होगा और किसका, सतहत्तर से। क्या दो सौ अड़तीस आएगा, एक बार देखते हैं। तो सत्तर तिया दो सौ दस और सात तिया इक्कीस, तो इक्कीस और दो सौ दस, दो सौ इकतीस प्लस सात, दो सौ अड़तीस। तो हाँ सर, पैटर्न बिल्कुल हमारा सही काम कर गया। तो इसका मतलब अब आगे क्या आएगा, तो आगे हमें नौ जोड़ना पड़ेगा, ठीक है साहब, वही तीन से मल्टीप्लाई होगी, लेकिन आपकी दो सौ अड़तीस के आपको इसके साथ गुना करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं करा देता हूँ, दो सौ अड़तीस की पहले आप तीन के साथ गुना कीजिए, फिर उसमें नौ जोड़ दीजिए, वही आपका जवाब आएगा। तो आठ तिया चौबीस हासिल दो, तीन तिया नौ और दो ग्यारह हासिल एक, दो तिया छः और एक सात, तो सात सौ चौदह ये और नौ ये जोड़ दीजिए, तो सात सौ चौदह और नौ सात सौ तेईस, तो हमारा आंसर कितना आ गया, सात सौ तेईस। क्या आपको समझ में आया या एक बार और करवा दूं? चलिए एक बार और करवा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। जब भी आपको लगे कि सीरीज चढ़ते क्रम में है, आगे बढ़ते क्रम में है, लेकिन डिफरेंसेस ज़्यादा हो रहा है, यानी कि उनके बीच का अंतर, उनके बीच का गैप ज़्यादा बढ़ रहा है, तो कैसे करोगे? देखिए दो से सात, तो दो से सात हम कैसे बना सकते हैं, एक बार बनाकर देखिए, दो तिया छः प्लस एक, ठीक है साहब, सात तो बन गया, लेकिन अब सात से चौबीस कैसे बनेगा? तो सात जो हमारा आया है उसको लिखिए, वही दोबारा से तीन की गुना कर दीजिए। मैंने क्यों किया, क्योंकि सात या इक्कीस चौबीस के नज़दीक है, तो इस वजह से, और बचा कितना, तीन बच गया था। अब आप चौबीस को देखिए, चौबीस आ, आ चुके हैं और मल्टीप्लाई तीन करेंगे तो बहत्तर तो वो आ ही जाता है, सतहत्तर के पास है तो कितना बचता है, पाँच। तो हम यहाँ तक समझ चुके हैं कि यहाँ पर एक पैटर्न काम कर रहा है, कौन सा, मल्टीप्लाई हमेशा तीन से करनी है और यहाँ पर आपकी एक एक करके विषम संख्या जोड़नी है। पहले एक जोड़ा, फिर तीन जोड़ा, फिर पाँच जोड़ा, अब कितना जोड़ेगा, सात, सात जुड़कर आपका आएगा दो सौ अड़तीस। और इसके बाद इस संख्या में हम दो सौ अड़तीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें नौ जोड़ देंगे, तब हमारा कितना आ जाएगा, सात सौ तेईस, जो कि इस क्वेश्चन का जवाब था।
तो सर क्या ये थोड़ा सा लंबा नहीं पड़ गया? हाँ, थोड़ा लंबा हो सकता है, यदि आप प्रैक्टिस करोगे तब आपको यह लंबा नहीं लगेगा, क्योंकि पहले हमें एक पैटर्न देखना, फिर उस सीरीज में देखना कि कौन सा पैटर्न काम कर रहा है, तो तब थोड़ा लंबा लग सकता है। ठीक है, चलिए एक आपका एक टाइप यह भी आता है और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग टाइप है ये, यह भी आपका हंड्रेड वन परसेंट आएगा, चाहे आप अभी लिख कर इसको रख लो। देखिए क्या है प्रश्न आपका कि अनिल ने प्रशांत का परिचय करवाते हुए कहा, मतलब कि किसी और व्यक्ति से परिचय करवाया है, किसने? अनिल ने। ठीक है, तो अनिल ने प्रशांत का परिचय करवाया है और कहा है आ, कि वह मेरे पिता के, वह मेरे पिता के पिता की पोती का पति है। कौन किसके बारे में बात कर रहा है? प्रशांत के बारे में। तो प्रशांत अनिल से किस प्रकार संबंधित है? तो यहाँ पर आप इसका सहारा ले सकते हो कि अनिल का मतलब ए, हमने अनिल बना दिया। अब उसने प्रशांत के बारे में कहा है कि अनिल उसके पिता के पिता का, यहाँ बना देते हैं। उसने कहा कि अनिल, आ, अनिल ने कहा प्रशांत के बारे में कि वह यानी प्रशांत, वह मेरे पिता के पिता की, पहले तो इसके पिता बना दो, यह हो गए इसके पिता, पिता को मैं पीछे लिख देता हूँ, ठीक है। यह इसके पिता, वह मेरे पिता के पिता यानी इसके भी पिता, यानी इसके दादा हो गए ये। अब, अब अगर आप अनिल को देखोगे तो अनिल तो पोता ही हुआ, किसका हुआ? इसके पापा के पापा का, यानी इसके दादा हो गए ये वाले, ठीक है। अब अनिल तो क्या हो गया? पुत्र हो गया। पुत्र मत लिख देना, पुत्र और पुत्र दोनों में फर्क समझ लेना। पुत्र यानी कि पोता, पुत्र, पुत्र यानी कि लड़का। तो ठीक है, क्या कहा? वह मेरे पिता के पिता की, इसकी, इसकी पोती का, मैं मतलब इसकी पोती कौन होगी? तो जाहिर सी बात है इसकी पोती को मैं लिख देता हूँ कि, और जब भी हमें लड़की या महिला को दर्शाना होता है तो हम नेगेटिव का निशान लगा देते हैं ताकि हमें पता चल सके कि ये एक महिला है। तो यह इसकी पोती हो गई, यानी कि इस, अगर इसकी पोती होती है तो अनिल क्या है इसका पोता, और यह क्या है इसकी पोती। तो भाई ये तो दोनों भाई बहन हो गए। हो सकता है कि इसके दादा के ये दूसरे लड़के की लड़की हो, लेकिन फिर भी चाचे की बहन क्या हुई, वो भी तो बहन हुई, तो ठीक है। अब कहा है कि प्रशांत अनिल से किस प्रकार संबंधित है, तो प्रशांत इसका हस्बैंड हुआ, किसका? इसकी पोती का, इसकी जो इसके दादा की पोती है। तो जब भी आपको महिला और पुरुष, यदि वो हस्बैंड वाइफ है, उनके बीच आपको रिश्ता दिखाना हो तो यह डबल क्रॉस लगा दिया करो, इससे पता चल जाता है कि वो हस्बैंड और वाइफ है। अब पूछा है कि अनिल और इसका क्या संबंध है, तो अनिल से किस प्रकार, देखिए यह इसका जीजा है, डायरेक्ट सी बात है, तो आपका जवाब क्या रहेगा, जीजा। अच्छा एक और अगर मैं यहाँ पर यह क्वेश्चन लिख देता, प्रशांत के बजाय मैं अनिल लिख देता, अनिल प्रशांत से किस प्रकार संबंधित है, जो पहले पूछा है रिलेशन उसी का बताना है। तो पहले अब की बार पूछा था प्रशांत, तो इस वजह से प्रशांत हुआ उसका जीजा। अगर अनिल पहले पूछ लेता कि अनिल प्रशांत से किस प्रकार संबंधित है, तब वह आ जाता उसका साला।
क्या आप लोगों को समझ में आया? देखिए समझने की कोशिश कीजिए, बिल्कुल आराम आराम से आप लोगों को समझाऊंगा। अगर अब भी आपको समझ में नहीं आया तो आगे बढ़ने से पहले चार मिनट पीछे चले जाइए और इस क्वेश्चन को दोबारा देख लीजिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आते हैं और मैं यह नहीं चाहता कि आपका कोई भी एक भी नंबर कटे। ठीक है, चलिए इसके बाद हम अगले टाइप पर चलते हैं। यह भी एक अच्छा टाइप है। इस टाइप की एक ही रिक्वायरमेंट है, आपको एक ही काम करना है। जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट हैं, कितने हैं, छब्बीस, तब उनको आप एक कागज़ के ऊपर लिखकर एक नोट्स बनाकर उनके सामने गिनती लिख लीजिए। जैसे ए एक नंबर पर, बी दो नंबर पर, सी तीन नंबर पर, डी चार नंबर पर, ई पाँच नंबर पर। तब आपको एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आप पहले ही इनको याद कर लोगे, जैसे मैं बोल दूं कि ओ कितने नंबर पर है, तो मुझे पता है कि पंद्रह नंबर पर है, क्योंकि मैंने प्रैक्टिस कर रखी है। आर कितने नंबर पर है, अट्ठारह नंबर पर। बी कितने नंबर पर है, दो नंबर पर। डब्लू कितने नंबर पर है, तेईस नंबर पर। तो यह क्या है, यह सब प्रैक्टिस से ही आपका आएगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि अक्षरों के चार समूह नीचे दिए गए हैं, ये वाले, इनमें से तीन किसी एक नियम से एक जैसे हैं, इनमें से एक अलग है, उस अलग को छांटिए, आपको बताना है। तब देखिए पहले अगर हम इसके साथ जाएं ऑप्शन ए के साथ, इनको आप लिखिए एस कौन से नंबर पर है, उन्नीसवें नंबर पर, टी बीसवें नंबर पर, टी के बाद आता है यू इक्कीसवें नंबर पर, और ए आपका कौन सा है, पहले नंबर पर। ठीक है, इसके बाद कौन सा है आपका आर अठारहवें नंबर पर, क्यू, देखिए आर के बाद आया है क्यू, लेकिन क्यू आ जाता है पहले, क्यू आ जाता है क्यू आर, मतलब कि अट्ठारह से सत्रह पर चला गया, फिर सोलह पर और फिर दोबारा से एक पर। अब तीसरे ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं इस वाले की, तो इस पे क्या है एम, एम है आपका तेरहवें नंबर पर, तेरहवें, और एल क्या है आपका बारहवें नंबर पर, और के है आपके ग्यारहवें नंबर पर, और एक है हमारा ए है हमारा पहले अक्षर। और इसके बाद लास्ट हमारा एच क्या है आठवें नंबर पर, जी क्या है सातवें नंबर पर, एफ क्या है छठे नंबर पर, और ए क्या है हमारा ए पहले नंबर पर। अब अगर आपको एक पैटर्न नज़र आया तो यह तो लास्ट वाले तो चार के चार सेम है, तो इनको तो छेड़ो ही मत। यहाँ पर है उन्नीस बीस इक्कीस बढ़ता क्रम, यहाँ है अठारह सत्रह सोलह घटता क्रम, तेरह बारह ग्यारह घटता क्रम, आठ सात छः घटता क्रम, यानी यह तीन तो एक जैसे हैं और ये ऊपर वाला इनसे अलग है। तब हम किसके साथ जाएंगे, ऑप्शन ए के साथ जाएंगे, यानी एस टी यू ए, इनमें अलग है। एक और आपको छोटी सी ट्रिक बता दूं, देखिए जैसे कि आपका ये मैंने लिख दिया एफ कौन से नंबर पर है, जब भी आपको बनाना हो तो आपको ऐसे बना दीजिए, क्या ये छः जैसा नहीं लग रहा, तो छठवें नंबर पर है। अगर आप बनाओगे जी जी, जी कौन से नंबर पर है, सातवें नंबर पर। तब आपको क्या कर देना है, कुछ ऐसे कर देना है। लो ये बन गया जी। एच को लिखिए, कौन से नंबर पर है, आठवें नंबर पर, बना दो आठ। लो ये बन गया आठ। आठ हम ऐसे ही तो लिखते हैं हम, तो आठ आप ऐसे भी तो लिख सकते हो, ये आठ बन गया, ठीक है। आई है, आई कौन से नंबर पर है, इसको ऐसे कर दो नौवें नंबर पर। तो इस प्रकार से आप बहुत सारी चीज़ें याद रख सकते हो, ठीक है। इसके साथ साथ और क्या ट्रिक है, जो आपके एम और एन हैं, तो यह आपको दोनों इकट्ठे याद रखने तेरहवें और चौदहवें नंबर पर, ठीक है। यह दोनों, इन दोनों का यह एक जोड़ा है जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। टी आपका कौन से नंबर पर है, टी। देखिए टी क्या होते हैं, टी ट्वेंटी ट्वेंटी मैच होते हैं, तो वहाँ से उठा लो टी ट्वेंटी बीस, ठीक है। और ओ कौन से नंबर पर है आपका, ओ, ओ माई गॉड, तो यह है आपका पंद्रहवें नंबर पर, ठीक है। और दस, हाँ एक और आप यह है याद रखिए इजोटी, वैसे तो आपको पता ही होगा, ई जे ओ ओ टी वाई, यह क्या है, पाँच दस पंद्रह बीस और वाई पच्चीस। तो यह चार पांच आप वर्ड अगर यदि याद रख लेंगे तब आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। चलिए अब चलते हैं हम इसके अगले टाइप पर। देखिए ये एक टाइप यह भी आता है आपका कि जिस प्रकार पृथ्वी का संबंध अक्ष, अक्ष से है, अक्ष से, अक्ष दो, दो चीज़ें आपकी है ना, एक तो होता है आपका घूर्णन, है ना, घूर्णन गति वह बोलते हैं, एक होता है आपका अक्ष, यानी कि यह अपने ही अक्ष पर घूमती है पृथ्वी, ठीक है, जो अपने अक्ष पर घूमती है उसके बारे में बात की गई है। पृथ्वी, पृथ्वी अपने ही अक्ष पर घूमती है, उसके बारे में बात की गई है। जिस प्रकार से यह घूमते हैं तो उसी प्रकार पहिए का संबंध किससे होगा, जो आपका टायर है उसका संबंध किससे होगा, क्या आपका पहिए, क्या आपका टायर से होगा? भाई पहिया या मतलब टायर, ये तो एक ही बात है, तो ये तो कट गया आपका। क्या आपका कार से होगा? भाई कार के अंदर ये डला है, ठीक है, और यह पूरा रोटेशन करेगा, पूरा आपका घूर्णन करेगा, क्योंकि गोल गोल चलेगा, गाड़ी आगे चलेगी तो पहिया भी आगे चलेगा। हम बात करें अपने ही अक्ष पर, तो क्या सड़क, भाई सड़क तो हो ही नहीं सकता। और क्या बचा फिर आपका धुरी, तो आपका यह धुरी रहेगा जो कि आपका पहिए से रिलेट करेगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन भी आ सकते हैं, आप कंफ्यूज मत हुआ करो, थोड़ा सा उसमें लॉजिक लगा कर देखा करो, आपका क्वेश्चन आप हल कर पाओगे। इसके बाद हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट पैटर्न पर। आ, एक पैटर्न दिया है, एक सीरीज दी है, इसमें अगला पद आपको बताना है, अगला क्या होगा। तो एक बात और, कभी कभार ऐसे दे देता है जैसे कि यहाँ पर तीन डिजिट है, यहाँ पर भी तीन डिजिट है, यहाँ पर भी तीन और यहाँ पर भी तीन। ऑप्शन में कभी कभार वो ऐसे डाल देते हैं कि यहाँ पर तो तीन डिजिट है, यहाँ पर चार, यहाँ पर पाँच और यहाँ पर दो। तब उसमें निकाल कर मत देखा करो, आ, जितने अंक यहाँ पर दिए हैं आपका अगला पद में भी अगले जो तीन वर्ड आएंगे उसमें भी उतने ही होंगे, तो तीन वाले के साथ डायरेक्ट चला जाया करो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो सभी में तीन तीन दिए हैं, किसके साथ जाएं इसको डिफाइन कर लेते हैं। एल एक्स एफ, यह क्या है आपका, एल कौन से नंबर पर है, बारहवें नंबर पर। एक्स कौन सा है आपका, एक्स वाई जेड, एक्स है आपका चौबीसवें नंबर पर। एल जे के एल ऐसे याद कर लेकर, और एफ है आपके छठवें नंबर पर। क्या ये सभी छः से डिवाइड है? हाँ। चलो और लॉजिक लगाते हैं। एम क्या है आपका, एम एन तेरह, टी बीस, जे दस, और क्या है आपका, हाँ आप यहाँ से एक बार इसको छोड़ दीजिए, एक और आप इसमें नंबर एक और दूसरा पैटर्न लगा सकते हैं। कौन सा, आपने पहला वर्ड पकड़ा एल, एल के बाद फिर आया एम, एम के बाद फिर आया एन, एन के बाद फिर आया ओ, ओ के बाद फिर आएगा पी, यानी पी तो कंफर्म आएगा, ठीक है, लेकिन चार के चार पी से स्टार्ट है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर आया एक्स, एक्स कौन से नंबर पर है आपका, चौबीसवें नंबर पर। इसके बाद आया आपका टी, टी कौन से नंबर पर है, बीसवें नंबर पर। उसके बाद आपके पास आया पी, पी कौन से नंबर पर है, सोलहवें नंबर पर। इसके बाद फिर आपका आया एल, एल कौन से नंबर पर है, बारहवें नंबर पर, यानी चौबीस से चार कम बीस, उससे चार कम सोलह, उससे चार कम बारह और उससे चार कम आठ। आठ पर कौन है आपका, एच, यानी कि एच वाला ऑप्शन हमारा आएगा जिसके बीच में एच होगा, तो एच है हमारे ऑप्शन ए में। तब आपको तीसरा जो आपका अल्फ़ाबेट था उसको निकालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और हमने वैसे ही सोल्व कर लिया। तो इस प्रकार से आप सोल्व कर सकते हैं। यह सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या समझ में आया या फिर दोबारा बताऊं? जो आपके पहले वर्ड हैं उनको देखिए, एल एम एन ओ यानी पी आएगा, ठीक है। अब दूसरे डिजिट को देखिए, एक्स चौबीस पर, बी बीस पर, सोलह पर पी और बारह पर एल, यानी कि चार चार घट कर आ रहा है। लास्ट आया हमारा बारह पर, तो आठ वाला आएगा। आठ पर कौन है आपका, एच। एच एक ही जगह आपका दिया हुआ है, तो इस वजह से ऑप्शन ए के साथ हम लोग जाएंगे। चलिए नेक्स्ट टाइप पर चलते हैं। यह भी आपका हंड्रेड वन परसेंट आता ही आता है। क्या दिया कि ए बी से चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है। दो दिशाएं दे दी कि ए बी से चालीस मीटर दक्षिण पश्चिम में है, तो पहले तो हमें ए लेना पड़ेगा, ए बी से पहले हमें बी लेना पड़ेगा क्योंकि ए तो ज़्यादा दूर है। तो इस तरफ तो हो गई आपकी पूर्व दिशा यानी कि ईस्ट, इंग्लिश वाले हैं तो कोई ईस्ट, ठीक है। यहाँ पर हो गया आपका पश्चिम, ऊपर हो गया आपका उत्तर और नीचे हो गया आपका दक्षिण, ठीक है साहब। अब क्या बोला गया कि ए बी से 40 मीटर दक्षिण पश्चिम में है, तो आपका दक्षिण ये हो गया और पश्चिम ये, यानी कि आपका करीबन करीबन वो बंदा ठीक भी यहाँ पर होगा। दक्षिण पश्चिम तो यही हुआ। कितनी दूरी है ये साहब, 40 मीटर, ठीक है।
सी बी से 40 मीटर दक्षिण पूर्व में है। अब बात कर रहा है सी, ये है कौन है, ए। अब बात कर रहा है सी किससे है, ये बी से, मतलब इसी बी से कितनी दूर है ये, 40 मीटर, और कहाँ पर है, दक्षिण पूर्व में। यह रहा आपका दक्षिण और यह रहा आपका पूर्व, यानी कि इस तरफ होगा आपका सी, यह भी हो गया आपका 40 मीटर। ठीक है, तो सी ए से किस दिशा में होगा, अब दिशा पूछ ली उसने, किसके रिगार्डिंग पूछ लिया, ए के रिगार्डिंग पूछा, किसका है, सी का, कि सी कहाँ पर होगा। अगर ए के स्थान पर हम चले जाएं तो ए से तो भाई वो पूर्व में ही तो होगा, तो आपका क्या जवाब रहेगा, पूर्व में। ठीक है, क्योंकि यहीं पर इसके बिल्कुल ठीक सामने तो होगा वो, जस्ट आपकी एक ही ये लाइन बीच से मैं गायब कर देता हूँ और इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज कर देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए। येलो करने की कोशिश की है, ये वाली जो रेखा है ना, इसी रेखा पर आगे जाके सी है, इसी रेखा पर आगे जाके ए है। पूछा किसका है, सी का, क्योंकि सी पहले है तो हम सी को देखेंगे। लेकिन अगर आ जाता कि ए, तब आपका क्या आता, पश्चिम, इस तरफ होता, तो फिर अब किस तरफ है वो, उस तरफ है। क्या समझ में आया? बता देता हूँ थोड़ा सा। ये आठ दिशाएं होती हैं आपकी। यहाँ पर आपकी पूर्व यानी कि आपकी ईस्ट, यहाँ पर आपकी वेस्ट पश्चिम, यहाँ पर आपकी उत्तर नॉर्थ, और यहाँ पर आपकी साउथ यानी कि दक्षिण। ठीक है, यह तो आप लोग बना लोगे, लेकिन आपको दिक्कत पता है कहाँ आती है? आपको दिक्कत आती है इनसे जब आगे बनाने पड़ती है। कौन से वाली? ये वाली। यह थी आपकी पूर्व, यह हुई आपकी पश्चिम, यह हुई आपकी उत्तर, और यह हुई आपकी नीचे दक्षिण। अब आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं आगे चलकर इनमें, कैसे कि पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण का तो पता लग गया सर, ये कौन सी होगी आपकी, ये वाली। देखिए ये यह हो गया आपकी दक्षिण पश्चिम, सबसे पहले आपकी दक्षिण और फिर आपकी पश्चिम, इन दोनों के ठीक बीचों बीच होगी, तो यह हो गया आपकी दक्षिण पश्चिम। ठीक है सर, और सर ये कौन सी होगी, ये वाली, तो यह हो गया आपकी दक्षिण पूर्व, सबसे पहले आपका दक्षिण फिर आपका पूर्व। सर ये कौन सी होगी आपकी, यह होगी आपकी उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम। और सर ये कौन सी होगी, यह होगी आपकी उत्तर पूर्व, सबसे पहले उत्तर फिर पूर्व। तो ये आठ दिशाएं हैं, क्वेश्चन यहाँ से आता ही आता है, तो इसको थोड़ा सा एक बार देख लीजिएगा। हाँ, ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यहाँ पर मैं क्विज में भी इस प्रकार के क्वेश्चन डालता हूँ। क्विज कहाँ पर होती है सर? टेलीग्राम चैनल पर हर एक दिन क्विज होती है। आपको नहीं पता तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, जुड़ जाओ, क्योंकि हर एक दिन शाम को काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, आपको भी आपके स्कोर का पता लग जाएगा, तो उसको देख लिया करो। ठीक है, तो हम देखते हैं कि यदि यहाँ पर काफ़ी कंफ्यूजिंग होती है इस प्रकार के स्टेटमेंट, लेकिन आप आज को आपको आज आपको ट्रिक बता दूंगा। देखिए यहाँ पर लिखा है कि यदि माइनस को प्लस यदि माइनस का अर्थ है गुना, ठीक है, जहाँ पर माइनस आएगा वहाँ पर आपको गुना लिखना पड़ेगा, ऐसा बोल रहे हैं। प्लस का अर्थ है भाग और भाग का अर्थ है प्लस और गुना का अर्थ है माइनस। तो इस इक्वेशन में जो मान है वह क्या होगा? तो सबसे पहले कुछ नहीं करना, आप लिखिए इस पूरी इक्वेशन को, पाँच माइनस सॉरी पंद्रह माइनस पाँच भाग पाँच गुना बीस और प्लस दस, दस कहाँ से आया? ये रहा, ठीक है साहब, ये तो हमने लिख दी। अब आगे आगे आपको क्या करना है, आगे आप यहाँ से स्टार्ट हो जाइए। यहाँ पर लिखे यदि माइनस को का अर्थ है गुना, जहाँ पर माइनस है वहाँ पर गुना कर दीजिए। अब यहाँ पर आप गुना कर दीजिए, ठीक है साहब। प्लस का अर्थ है भाग, जहाँ पर प्लस है वहाँ पर भाग कर दीजिए। ये वाला हिस्सा, ये वाला जो बिल्कुल लास्ट है, मैं नीचे लिख देता हूँ, इसका मतलब है भाग, ठीक है साहब। भाग का अर्थ है प्लस, यहाँ पर भाग है तो इसको प्लस कर दीजिए, ठीक है। और गुना का अर्थ है माइनस, ये वाली जो गुना है इसका अर्थ है माइनस, ठीक है। अब इसको क्या मैं दोबारा से लिख दूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। पंद्रह पाँच, यहाँ पर प्लस आ गया अब, है ना, और डिवाइड बीस और भाग, क्या दो बार भाग आ गया? एक मिनट चेक कर लेते। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर गुना का अर्थ माइनस है, तो माइनस बीस और भाग दस, यह आई अब हमारे पास नया इक्वेशन। तो इसको हम कैसे करेंगे, सबसे पहले आपको एक वर्ड ध्यान रख लेना, आपकी लाइफ टाइम आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपको कहीं ना कहीं ज़रूर काम आएगा, भागु योग। सर यह क्या है? इसका मतलब यह है अगर इस प्रकार की कोई भी इक्वेशन आ जाए, सबसे पहले कौन से समीकरण, कौन से जो आपके चिन्ह है, सबसे पहले कौन से सिंबल आपको सॉल्व करने होंगे। तो भागु योग मतलब पहले भाग, भागु, फिर गुणा, फिर यो, योग, योग, फिर आपका जमा और फिर लास्ट में घटा। तो यह चार वर्ड आपको ध्यान रख लेने हैं। तो सबसे पहले हम बिल्कुल लास्ट से शुरू करेंगे क्योंकि भाग लास्ट में है। तो 20 को डिवाइड करेगा 10, तो कितना आएगा आपका, 2 आएगा। तो इस सबको काट कर यहाँ पर 2 लिख दो, ठीक है। अब करेंगे हम गुना, गुना आपका ये वाला पंद्रह पंजा पचहत्तर, तो यहाँ पर पचहत्तर लिख दो। कितना आगे बचा, पाँच और माइनस दो, पंद्रह और पाँच, और सॉरी पचहत्तर और पाँच अस्सी, अस्सी में से दो चला गया अठहत्तर। तब आपका राइट आंसर क्या है आपका, सेवेंटी एट। क्या आपको समझ में आया? देखिए जिस तरीके से मैंने कराया है कि पहले आप इस इक्वेशन को लिखिए, फिर जो आपके मीनिंग दिए होते हैं फिर आप उनको लिखिए। अगर आप इस तरीके से करोगे तब आपका यकीन करना कि आपका कभी भी कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। लेकिन अगर आप डायरेक्टली बिना इक्वेशन लिखे साथ के साथ सोल्व करने की कोशिश करोगे तब आपका हंड्रेड वन परसेंट गलत होने के काफ़ी हाई चांसेस हो जाते हैं। तो एक बार आप थोड़ा सा टाइम लगा लो, कंसेप्ट सीख लो, कुछ क्वेश्चन को सोलो कर लो, यकीन करो जब फिर प्रैक्टिस करने के दौरान आपको मज़ा आएगा तब आप सेकंडों में उसको उड़ा दोगे। वैसे मैंने तो आपको पाँच चार मिनट लगा दिए इस क्वेश्चन को समझाने के लिए, वैसे एक मिनट से भी काफ़ी कम, चालीस सेकंड तीस सेकंड के आसपास यह क्वेश्चन टाइम लेता है, शायद इससे भी कम लेगा अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाए तो। तो चलिए, बिगनर हैं आप, मतलब बिल्कुल फ्रेश तरीके से तैयारी कर रहे हैं, मैं तो उसी हिसाब से आपको जीरो लेवल पर आके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस प्रकार के क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं और एक नंबर आज ही पक्का कर लो, एक क्या वैसे तो दस के दस नंबर आपके पक्के हैं। क्वेश्चन, किसी निश्चित कूट में, कूट यहाँ पर आपको निश्चित भाषा भी लिखा हुआ मिल सकता है, इन वर्डों पे आपको मत जाना। किसी निश्चित कूट में सात सौ छियासी का अर्थ स्टडी वेरी हार्ड, ठीक है, मतलब सात सौ छियासी का जो मतलब है वहाँ पर दिया है स्टडी वेरी हार्ड, यानी कि सात आठ छः तीन डिजिट दिए हैं, स्टडी वेरी हार्ड तीन ही यहाँ पर आपके शब्द बनाए गए हैं, आपके लेटर बनाए गए हैं, तब यानी कि एक का मतलब एक ही, एक डिजिट का मतलब एक वर्ड मिलेगा, ठीक है। और आगे दिया है आपका नौ सौ अट्ठावन का मतलब हार्ड वर्क पेज और छः सौ पैंतालीस का अर्थ स्टडी एंड वर्क है, तो वेरी का कोड क्या होगा? हो गए ना कंफ्यूज, लेकिन कंफ्यूज मत होना, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर हरे कलर से सात सौ छियासी, ठीक है। सात सौ छियासी का क्या मतलब है, मैंने यहाँ पर लिखा स्टडी यानी कि एस, वेरी यानी कि वी और हार्ड यानी कि एच, ठीक है साहब। अब हम आगे क्या करें, आगे आप लिखिए नौ सौ अट्ठावन, नौ सौ अट्ठावन लिख दिया, इसका क्या मतलब है, हार्ड, हार्ड हमने एच से लिखा था तो हार्ड और वर्क यानी कि डब्लू और पेज यानी कि पी, यह है, यहाँ से देख लेना, ठीक है साहब। और अब लास्ट में क्या करें, छः सौ पैंतालीस, इसका क्या मतलब है, स्टडी एंड वर्क यानी स्टडी एस एंड ए और वर्क यानी कि डब्लू, ठीक है। अब पूछा क्या है, वेरी का यानी कि वी का पूछा है, यह जो बीच में रहा इसका पूछा है, ठीक है साहब, इतना तो हो गया। अब ओ माय गॉड, ये तो पूरा पूरा चला गया। चलिए एक बार और लिख देता हूँ आप लोगों के लिए। सात सौ छियासी हमने लिखा था, यहाँ पर दिया भी हुआ है स्टडी वेरी हार्ड, कहाँ पे दिया है ये, इनके पहले पहले डिजिट मैंने लिख दिए। इसके बाद है नौ सौ अट्ठावन, इस पे क्या लिखा था, ये वाला hard H works W page P. इसके बाद क्या है छः सौ पैंतालीस, इस पे क्या है study and work, study and work पूछा किसका है, इस वी का पूछा है, ठीक है साहब।
अब क्या करेंगे, अब ध्यान देना, इसका पूछा है ना बीच वाले का, इसका पूछा है ना, तो इसको तो आप रहने दो। अब देखो यहाँ पर H है, यहाँ पर भी H है, तो यहाँ पर भी आपको दोनों तरफ कुछ ना कुछ सिमिलर मिलेगा। क्या है साहब सिमिलर? आपका आठ और आठ, इसको काट दो, ठीक है साहब। जो आपका ये S है, यहाँ पर भी एक S है, यानी कि इन दोनों में भी आपको एक कॉमन मिलेगा। क्या है वो कॉमन? आपका यहाँ पर छः है, ये भी आपका छः है, तो जो आपका वी बचा यहाँ पर, यहाँ पर भी तो एक ही अक्षर बचा, कौन सा बचा? सात। तो मतलब कि आपका वेरी, we से हमने डिनोट किया था, यह आपका सात नंबर इसको बताता है। क्या समझ में आया? आ गया होगा वैसे तो, अगर समझ में ना भी आए तो एक बार और तीन मिनट पीछे जाके देख लेना, अभी तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपके एक दो नंबर यहाँ से कन्फर्म पक्के हो जाएंगे। यह है दोबारा से उसी टाइप का क्वेश्चन आ गया और यह आपका पूछा गया है उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। सभी पी वाई क्यू हैं, एक भी मैंने खुद से नहीं बनाया, सभी पी वाई क्यू हैं। अब देखिए सी एक यह एक सीरीज है, इसको हम देखेंगे कि यह किस पैटर्न में काम करती है। तो क्या है सी, सी के बाद है आपका एच, एच के बाद है एम और एम के बाद है आपका पी। क्या यहाँ पर सी से एच की तरफ जाते हैं, सी तीन पे है, एच आठ पे है, तो आठ का फ़र्क हो गया, सॉरी पाँच का फ़र्क हुआ ना, हाँ पाँच का। सी तीन पे है, एच आठ पे है, हाँ तो कितने तीन नंबर जुड़ा, ऊपर ही लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, तो तीन नंबर जुड़ गया। एच से, एच से अगर हम एम पर जाएं, यानी कि आठ से और एम तेरह पर जाएं तो पाँच नंबर जुड़ गया। अब जो आपका एम है तेरह, तेरह से आपका, ये मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने तो सीरीज ही गलत कर दी। तीन से आपका आठ कितने जुड़ गया भाई, पाँच तो जुड़ गया आपका। आठ से तेरह यहाँ पर भी पाँच जुड़ गया। एम तेरह से अट्ठारह यहाँ पर भी पाँच जुड़ गया, यानी कि पाँच पाँच जुड़ रहा है, यानी अट्ठारह और पाँच तेईस, तेईस यानी पाँच जुड़ गया और तेईस पर आता है आपका डब्लू। तो डब्लू से आपकी सीरीज स्टार्ट होगी, तो यू, यू वाला ऑप्शन कट गया और वी वाला, जस्ट सिर्फ इतना ही करने से। अब हमने देखा कि W U V, W U Y और डब्लू यू जेड, तो दोनों में पहले दो डिजिट एक जैसे हैं, तो इस वजह से हम दूसरे अक्षर को नहीं देखेंगे क्योंकि वो तो आपको निकालना टाइम वेस्टिंग है। अब तीसरा निकालते हैं, तीसरा है ई से अगर हम जाते हैं दस, ई जे पाँच का फ़र्क, जे ओ पाँच का फिर फ़र्क, दस पंद्रह, पंद्रह से बीस और बीस से फिर आखिरी में आएगा पच्चीस, यानी वाई आएगा। तो हम किसके साथ जाएंगे, इसके साथ, ऑप्शन बी के साथ हम जाएंगे। अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो, मैंने आपको थोड़ी ही देर पहले एक ट्रिक करवाई थी ये वाली, इजोटी, यानी कि पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, यही तो काम कर रही है। अगर आप देखोगे ई पाँच, ई जे ओ टी और वाई तो आएगा, वाई ये रहा। तो इसी वजह से बोलता हूँ जस्ट सारा खेल प्रैक्टिस का है। अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो यही क्वेश्चन आप जस्ट तीस से पैंतीस पच्चीस सेकंड में धड़ाम से उड़ा दोगे। तो प्रैक्टिस करते रहो, पहले एक बार वीडियो को पूरा देख लो। हाँ, अगर आप यही पीडीएफ चाहते हैं तो Telegram पे आपको मिल जाएगी, the Teachers के नाम से है। बहुत सारे कैंडिडेट कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर नहीं मिल रहा, तो भाई जो ये आपको स्पेलिंग दिख रही है इसके पीछे जीरो टू लगा के सर्च कर लो। अगर फिर भी ना मिले तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, फिर भी ना मिले भाई Instagram पे आ जाओ, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा। अगर वो भी लिंक ना मिले तो कमेंट तो आप कर ही सकते हो, कमेंट के अंदर आपको लिंक प्रोवाइड करवा देंगे। ज्वाइन कर लिया करो क्योंकि फ्री पीडीएफ, वीडियोज, नोट्स सब कुछ अवेलेबल है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और कोई भी फालतू की वहाँ पर पोस्ट नहीं की जाती। All data related to study आपका मटेरियल वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन आपका इस पैटर्न पे भी काम करता है। यह क्या है, एक अच्छा क्वेश्चन है ये, काफ़ी सारे लोगों का गलत हो जाता है। देखिए पांच व्यक्ति हैं ए बी सी डी, इसमें क्या है कि ए बी से छोटा है, ए छोटा है किससे, बी से, तो हम बी को तो ऊपर लिख देंगे और ए को हम छोटा नीचे लिख देंगे। सर आपने बिल्कुल साथ में क्यों नहीं लिखा, क्योंकि भाई हो सकता है कि इसके बीच में कोई और भी आ जाए, तो हमेशा गैप दे के लिखा करो। इसमें क्या है कि ए बी से छोटा है, ए बी से छोटा है लेकिन ई से लंबा है। किसके बात बारे में बात कर रहे हैं, ए के। ए बी से तो छोटा है लेकिन ई से लंबा है ये, ठीक है, समझ में आ गया। सी सबसे लंबा है, अब सी यहाँ पे हमने लिख दिया, बचा कौन, डी बच गया बस। डी बी से छोटा है, डी बी से छोटा है, तो बी से छोटा तो सभी हर एक जगह आ सकता है, लेकिन आगे क्या है, लेकिन ए से लंबा है, मतलब ए से तो लंबा है और ई से छोटा है, तो यहाँ पर आएगा ये। तो इनमें से कौन सबसे छोटा है, तो भाई ई सबसे छोटा है। क्या ये आपको समझ में आया या फिर दोबारा से करवा दूं एक बार, दोबारा से देख लीजिएगा। पांच व्यक्ति हैं ए बी सी डी और ई। इसमें पहली ही स्टेटमेंट एक बार पढ़ लो, उसके बाद उसके ऊपर काम करना। ए बी से छोटा है, उल्टा मत कर देना, ए लिख दो, किससे छोटा है ये, बी से, बी ऊपर लिख दो, लेकिन ई से लंबा है। किसके बारे में बात करें, पहले इंसान के बारे में, तो यहाँ पर ई लिख देना। सी सबसे लंबा है तो सी तो सबसे ऊपर जाएगा। डी बी से छोटा है लेकिन ए से लंबा है, यानी कि इन दोनों के बीच में आएगा, क्योंकि बी से छोटा हो गया, ए से लंबा, तब आपका क्या हो गया राइट आंसर ई, क्योंकि सबसे छोटा तो हमारे पास ई ही तो आया है बाबू भैया।
तो क्या समझ में आ रहा है? बिल्कुल ईजिली आसान लैंग्वेज में जीरो रूट्स पे जाके समझा रहा हूँ। यह एक क्वेश्चन वैसा ही आ गया जैसा कि हमने पीछे देखा था, क्योंकि वह था शायद आपका 2022 का और यह है आपका 2021 का, तो इस वजह से बोल रहा हूँ यह आपके प्रीवियस ईयर है, पिछले पाँच सालों के। ऐसा मत सोचना कि सर वैसे ही करवा रहे हैं। तो आपको दोहरा फ़ायदा है, प्रीवियस ईयर भी आपके होंगे, कंसेप्ट का भी पता लगेगा और 10 में से 10 के आपको गारंटी भी दे दी कि अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो भाई आएंगे, अगर आप वैसे ही जाओगे बिना प्रैक्टिस के तो कहाँ से आएंगे। तो ए ने कहा वह लड़का मेरी माता जी के पति का पुत्र है। काफ़ी सारे कैंडिडेट यहीं पर कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन भाई कंफ्यूज नहीं होना है, स्टेटमेंट को तोड़कर पढ़ना है। तो ए ने तो कहा है किसी लड़के के बारे में कहा है, ठीक है, मैं यहाँ पर एक लड़का ही लिख देता हूँ, ये रहा लड़का, ठीक है, ये एक लड़का है। कौन है ये? यह वह मेरी माता जी के पति। अब ये एक बात बताओ, ए की माता और उसका फिर पति, यानी ए का भी तो पापा हो गया वो। अगर ए की माता का पति, आ, इसका ए का क्या लगा? ए का लगा पापा, और तो इसके पति का पुत्र है, यानी कि इसका ही तो वो लड़का हुआ। अगर मैं ए को यहाँ लिख दूँ, ठीक है, ए तो क्या है, प्लस है, ठीक है। अभी प्लस का तो शायद नहीं पता कि ये प्लस आए तो इसका मतलब लड़का और माइनस आए तो इसका मतलब कि लड़की, ठीक है। यह दो चीज़ें याद रख लीजिएगा, प्लस पुरुष और माइनस महिला, ऐसे हम डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ए यहाँ पर हो गया, ठीक है। वह मेरी माता जी के, अब ए की कोई माता है, मैंने एम माँ लिख दिया और यहाँ पर उसके पिता है जिसको मैंने पी लिख दिया। अब आप एक खुद बात एक बात बताओ कि ऐसा बोल रहा है कि पति का पुत्र है, यानी इसका दूसरा कलर कर देता हूँ मैं कि इस इंसान का पुत्र है, यानी कि या तो इसकी वाइफ हो गई या इसका लड़का, या फिर हाँ लड़का हो गया, क्योंकि पोता तो लड़का को ही हो सकता है, अगर लड़की को हो तब तो क्या हो गया वो, तब तो इसके नाना लगते, तो इसका मतलब यह भी इसका लड़का है और यह इसका पोता हो गया, ठीक है साहब, और यह इसका लड़का है। मेरा कोई भाई अथवा बहन नहीं है, यानी ये एकमात्र ही है, ना तो इसका कोई भाई है ना ही इसका कोई बहन है। तो लड़का ए से किस प्रकार संबंधित है? तो जो ये लड़का है यह ए से, यानी इस लड़के के बारे में पूछा है, तो भाई वो तो उसका पुत्र है, ऑप्शन बी के साथ हम जाएंगे। लेकिन पूछ लेते कि ए लड़के से किस प्रकार संबंधित है, तब आता आपका पिता, ठीक है, तब क्या आता आपका पिता आ जाता। तो यह राइट आंसर क्या रहेगा आपका पुत्र। क्या समझ में आया? अगर ना आया दो तीन मिनट पीछे चले जाना, देख लेना एक बार, कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपका इस टाइप का भी आता है, इसमें पूछा गया कि यह एक सीरीज यानी कि एक श्रेणी दी गई है और उसमें एक संख्या गलत है।
यह पांच संख्याएं हैं, इनमें से एक संख्या गलत है, वह गलत आपको बतानी है कि वह कौन सी है। एक बार इस प्रश्न को छोड़ दो आप, क्योंकि इसमें थोड़ा सा आपके लिए अभी शायद हार्ड हो जाएगा। वीडियो के आखिर में मैं आपको ये करवा दूंगा। चलिए इसके बाद एक सीरीज दोबारा से दे दी गई है और सीरीज देखिए दो टाइप से आ सकते हैं। एक तो इसमें आपके बीच में नंबर दे दिया और दोनों आपके अल्फ़ाबेट हैं दोनों तरफ, है ना, चार नौ बीस इस प्रकार से। दूसरी आपकी सिंपल भी आ सकती थी G S T J K R इस प्रकार से, जो कि हमने ऊपर पहले ही डिस्कस कर लिया। तो हमने यही देखा कि जो ये सीरीज चल रही है इसके बीच में एक एक अक्षर दिए हुए हैं, ठीक है, और साथ में दो दो अल्फ़ाबेट्स भी दिए हुए हैं। पहले है जी, जी कौन से नंबर पे है आपका, सातवें नंबर पे। इसके बाद है आपका, इसमें इसमें हमें बताना क्या है, इससे आगे क्या आएगा, ठीक है। और यह रहे आपके चार ऑप्शन, या इसमें कुछ गलत बता, हाँ सॉरी, इसमें गलत बताना है कि इन चारों में से गलत कौन सा है। तो इसमें क्या है आपका ये आ, जी, जी मतलब कि सातवें नंबर पर, और चार फिर इन्होंने दे ही दिया, और फिर टी यानी कि आपका बीस, हमारी हमने इसको तोड़ कर देखा। इसके बाद बात करें तो आपका जे यानी कि दसवें नंबर पर, और नौ इन्होंने दे ही दिया, और आर यानी कि अठारहवें नंबर पर। इसके बाद हम अगला नंबर देखें एम, एम आता है आपका एम एन, तेरह चौदह दोनों इकट्ठे आते हैं, दोनों को इकट्ठे याद किया करो। इसके बाद हम देखते हैं पी फोर्टी वन, पी सोलह नंबर पे आपका फोर्टी वन आपका दे ही दिया, और एन, एन यानी कि एम के बाद चालीसवें नंबर पर, और एक दिया है आपका एस, एस आता है एस टी उन्नीसवें नंबर पे, नब्बे आपका दे ही दिया, और एल, एल आता है जे के एल ग्यारह बारहवें नंबर पर, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोगों के लिए हार्ड हो सकता है क्योंकि यह थोड़ा सा अलग आपको इसमें मेथड लगाना पड़ेगा, लेकिन फिर भी आप एक बार समझने की कोशिश कीजिए। हमने ऐसे करके लिख लिया, ठीक है साहब। अब देखिए यहाँ पर सात है आपका, यहाँ पर दस, यहाँ पर तेरह, यहाँ पर सोलह, यहाँ पर उन्नीस। एक बात तो समझ में आ गई कि यहाँ गड़बड़ी नहीं हो सकती क्योंकि यहाँ पर आपका तीन तीन करके बढ़ा है, इतना तो हमें समझ में आ गया। अगर आप बाद वाले देखोगे बीस, अठारह, सोलह, चौदह, बारह, यहाँ दो दो कर कर घट रहा है, तो यहाँ भी कोई मिस्टेक नहीं है, यहाँ भी कोई मिस्टेक नहीं है। तो बात बचती है आपके बीच वाले डिजिट की, यहाँ चार, यहाँ पाँच, कितने का अंतर आ गया आपका चार, सॉरी चार से नौ, कितना अंतर हुआ आपका पाँच नंबर का, ठीक है। अब यहाँ पर नौ से आपका बीस, यहाँ पर कितना अंतर हुआ आपका ग्यारह नंबर का, ठीक है। अब आपका बीस से इकतालीस, यहाँ पर आपका अंतर हो जाता है इक्कीस नंबर का, और फिर आखिर में इकतालीस से आपका नब्बे, यहाँ पर आपका अंतर हो जाता है I think चालीस और नौ उनचास। तो यह तो कोई सीरीज बनी ही नहीं, तो इसी वजह से बोल रहा था कि आप लोगों के लिए शायद थोड़ा सा डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट हो सकता है।
करेंगे कैसे इसको, थोड़ा सा अब ध्यान से देखिएगा। पाँच से ग्यारह पर चले गए, कितने का अंतर आया, छः का, ठीक है। लेकिन अगर हम ग्यारह से तेईस पर चले जाएं, यह तो इक्कीस है, अगर मैं इसको तेईस कर दूं यानी कि दो नंबर बढ़ा दूं, इकतालीस की बजाय तिरतालीस कर दूं, तो कितने का अंतर हो गया, बारह का, ठीक है। अगर पहले यहाँ उनचास का अंतर था, अब ये दो बढ़ गया तो कितने का अंतर रहा, सैंतालीस हो गया तो चौबीस का। तब आप यह भी तो देख रहे हो कि छः दूना बारह दूना चौबीस। क्या समझ में आया आपको यहाँ तक, बताइए फटाफट से। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा करवा देता हूँ। तो यही तो लॉजिक था, यानी कि सारी मिस्टेक इसी के अंदर थी। यानी सोलह तरतालीस, जहाँ पर तरतालीस वाला वर्ड है ये इकतालीस, तो यहाँ पर तरतालीस आना चाहिए, तो सारी मिस्टेक यहाँ पर थी। तो हाँ, थोड़ा सा ये हार्ड हो सकता है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है, लेकिन अगर आप थोड़ा समझेंगे, क्योंकि कभी कभार ऐसा भी क्वेश्चन आ जाते हैं। मैंने इसको खुद नहीं बनाया, दो हज़ार इक्कीस के एग्ज़ाम के है ये। इसके बाद हम चलते हैं, यदि एक व्यक्ति आठ किलोमीटर दक्षिण में जाकर, तो पहले तो हम यहाँ पर एक छोटी सी ड्राइंग बना लेते हैं। तो ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक है। व्यक्ति कहाँ पर खड़ा है, आपके बिल्कुल सेंटर में खड़ा है, हम यहीं से चलाते हैं हमेशा इसको, ठीक है। दक्षिण में गया है आपका, इस तरफ ईस्ट है यानी पूर्व, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। कहाँ गया है वो आपका, दक्षिण में इस तरफ, वो व्यक्ति इस तरफ आ गया, कितना, आठ किलोमीटर आ गया, ठीक है। आठ किलोमीटर दक्षिण में जाकर दाएं तरफ मुड़कर आठ किलोमीटर जाता है। अब उसका दायां कौन सा होगा, क्योंकि उसका फेस है नीचे की तरफ, तो उसका इस तरफ होगा। अब वह कितना जाता है, आठ किलोमीटर। और इसके बाद बोला गया है कि अब वह पुनः यानी कि दोबारा से बाईं ओर मुड़कर, अब उसने पहले किस तरफ मुड़ा था, वह दाएं तरफ, अब वह बाईं तरफ मुड़कर दस किलोमीटर चलता है। लो साहब, इस तरफ चल पड़ा दस किलोमीटर। और अब क्या आता है, चलता है, तो अब वह शुरुआती बिंदु से किस दिशा में है, यहाँ से मैं दूसरे कलर के साथ आपको बता देता हूँ कि यहाँ से इस पॉइंट से अब वह किस दिशा में है, अब वह इस दिशा में है। तो आपको नहीं लगता कि ठीक बिल्कुल सेंटर में है, वह दक्षिण और पश्चिम की, तो दक्षिण और पश्चिम ही तो आपका राइट आंसर रहेगा। क्या समझ में आया या नहीं आया, पहले तो ये बता दो। अगर नहीं आया तो तीन मिनट पीछे चले जाओ वीडियो में और दोबारा से देख लो, क्योंकि ये क्वेश्चन आते हैं आते हैं आते हैं। यहीं से आपके दो क्वेश्चन तो आपके कन्फर्म इसी मेथड से आएंगे। तो इस प्रकार के मेथड को आप, हाँ, इसमें कहाँ फंसते हैं बहुत सारे कैंडिडेट कि उनको नहीं पता होता कि सर किस तरफ कौन सी दिशा है। तो आप एक बार यह एक प्लस का निशान बना लो, यहाँ लिख दो पूर्व, यहाँ लिख दो पश्चिम, यहाँ लिख दो उत्तर और नीचे लिख दो दक्षिण। अब जैसा जैसा क्वेश्चनर एग्जामिनर बोलता है वैसा वैसे करते रहो। आठ किलोमीटर नीचे बोला है तो हम आठ किलोमीटर ही उसको नीचे लेकर आएंगे। बिल्कुल सेंटर से आपको व्यक्ति को चलाना है। कितना आया है, आठ किलोमीटर, ठीक है साहब, लिख दिया। अब किस तरफ मुड़ा है यह इंपॉर्टेंट है, दाईं तरफ। अब आप खुद देखिए, अगर व्यक्ति नीचे आ रहा है तो उसका दायां इस तरफ तो होगा, कितना चला? आठ किलोमीटर। और अब क्या बोला कि अब पुनः बाईं तरफ मुड़ा। अब अगर दाईं तरफ मुड़ता तो ऊपर चला जाता, लेकिन मोड़ किस तरफ दिया भाई? दाईं तरफ। कितना? दस किलोमीटर। और अब पूछता क्या है कि यह पॉइंट और ये वाला पॉइंट अब बता दो किस दिशा में है, तो यह कौन सा हो गया? दक्षिण और पश्चिम। यही हमारा राइट आंसर है। क्या अभी भी समझ में नहीं आया तो वीडियो को पीछे करके दो बार करवा दिया, उसको एक बार आप देख लो। चलिए, यह भी एक अलग सा कुछ कंसेप्ट है, इसको देखेंगे। इसमें बोला गया है कि लड़कों की एक पंक्ति में ए बाईं तरफ से पंद्रहवें तथा बी दाईं तरफ से चौथे स्थान पर है। लड़के कितने हैं हमें नहीं पता, तो यह एक पूरी की पूरी पंक्ति है। मैं इस तरफ से लिख देता हूँ बायां, ठीक है, और इस तरफ से लिख देता हूँ मैं दायां। चलिए ठीक है, अब क्या बोला है कि लड़कों की एक पंक्ति में ए बाईं तरफ से पंद्रहवें स्थान पर है। तो अब स्टेटमेंट को पढ़िए, क्या बोला है कि ए है कोई, वह बाईं तरफ से पंद्रहवें स्थान पर है, लड़के कितने हैं हमें नहीं पता, तो हम यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ से हमने मान लिया कि यहाँ पर है पंद्रहवां स्थान, तो यहाँ पर बैठ गया ए, कौन से स्थान पर? पंद्रहवें स्थान पर, ठीक है। अब बी बोला है कि बी दाईं तरफ से, हम कलर चेंज करके करेंगे इसको कि दाईं तरफ से चौथे स्थान पर है, और बी ए और बी के मध्य तीन लड़के हैं, ठीक है, तो यह है आपका चौथे स्थान पर, यहाँ पर मैंने लिख दिया कि यह हो गया आपका चौथा स्थान दाएं से, और यह हो गया आपका बी, और इनके बीच में तीन लड़के और हैं, यह भी आप राइट डाउन कर दो, एक दो और तीन, ठीक है साहब। तो अब कुल लड़के कितने हो गए? अगर चलिए क्या पूछा है कि सी ए के एकदम बाईं ओर है, सी ए के एकदम बाईं ओर है, तो सी कहाँ पर हो गया आपका? ये हो गया, इसका एकदम बायां तो यही होगा, ठीक है। तो सी की स्थिति दाईं ओर से क्या है, तो यहाँ से इसकी स्थिति कौन सी है, तो देखिए चार तो पहले था ये, पाँच छः सात आठ और नौ, तो आपका राइट आंसर क्या हो गया? नौवां। क्या समझ में आया या नहीं? दोबारा करवा देता हूँ क्योंकि जो बायां दायां का चक्कर है ना, ये काफ़ी कंफ्यूज कंफ्यूजिंग करने वाला होता है। सबसे पहले एक लंबी सी रेखा खींच दो। अब बायां और दायां डिसाइड कैसे करोगे, तो जो आपका राइट हैंड है, जो आपका दायां हाथ है, उस तरफ लिख दो आप दायां, जो आपका बायां हाथ है, जो आपका लेफ्ट हैंड है, वहाँ लिख दो आप बायां। क्या इतना कर लोगे? जी सर, इतना तो कर लेंगे। अब बात कर रहे हैं हम ए के बारे में कि ए बाईं तरफ से, लड़कों के एक पंक्ति में ए बाईं तरफ से पंद्रहवें स्थान पर है, तो हम यहाँ से चले, चलते चलते पहुँचे यहाँ पर पंद्रहवें स्थान पर, ठीक है साहब। यहाँ पर कौन बैठा है? ए, ठीक है साहब।
अब हम बात करते हैं बी के बारे में कि बी कहाँ पर है। बी दाईं तरफ से चौथे स्थान पर है। बी यहाँ से हम चले, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा स्थान, यह हो गया आपका चौथा स्थान, यह क्या हो गया आपका बी। ठीक है साहब। अब बात करते हैं कि इन दोनों के बीच में भी क्या बोल रहा है कि तीन इंसान है भाई, एक, दो और तीन। अब बात करेगा वो सी, सी ए के एकदम बाईं तरफ है, तो बायां किस तरफ है, इस तरफ, तो सी कहाँ पर होगा, तो इसी तरफ होगा सी, तो है या नहीं, हाँ सर होगा। चलिए इतना समझ में आया। अब देखिए, अब पूछा है कि सी दाईं तरफ से यानी कि इस तरफ से कौन से स्थान पर होगा, तो अब ध्यान से देख लीजिए, चार चौथे स्थान पर तो ये था, तीन इनके बीच में है, सात और आठवें नंबर पर बैठ गया ए, और ए के जस्ट बाईं तरफ है सी, यानी कि नौवें स्थान पर होगा। तो हो सकता है कि कुछ एक नया कंसेप्ट हो, बहुत सारे नए कैंडिडेट हैं, काफ़ी बार समझ में नहीं भी आ पाता, तो दोबारा से देख लिया करो, लेकिन आप समझ लो क्योंकि दस नंबर आपके यहीं से आएंगे। चलिए अब हम वैसा ही एक क्वेश्चन करते हैं जैसा हम इससे पीछे से पीछे करके आए थे। एक इंसान है, वह पूर्व दिशा की ओर दो किलोमीटर चला जाता है, तो अगेन एक चार्ट बना दो और यहाँ लिख दो पूर्व या ईस्ट लिख दो, जो अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। मैं हिंदी में जानबूझकर लिखता हूँ भाई, क्योंकि मेरी ज़्यादा ऑडियंस हिंदी मीडियम की है, तो उनको बिल्कुल एक जीरो लेवल पर जाकर, बिल्कुल रूट पे जाकर समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए दो किलोमीटर चलता है, किस तरफ चलता है, मैंने पहले बहुत बार बता रखा है, यहाँ पे आप उसको मान के चलना। अब जिस भी दिशा में जितना भी बोले लिख दो, दो किलोमीटर इस तरफ चला, अब यहाँ पहुँच गया, कितना चला है साहब, दो किलोमीटर। फिर वह दक्षिण दिशा में मुड़कर एक किलोमीटर चलता है। किस दिशा में मुड़ा, यहाँ से दक्षिण दिशा यानी कि नीचे की तरफ। अब वह थोड़ा सा चला, कितना, एक किलोमीटर, ठीक है। फिर वह पूर्व दिशा में मुड़कर दो किलोमीटर चलता है। अब वह दोबारा से पूर्व की तरफ चला गया, कितना, दो किलोमीटर। इसके बाद वह उत्तर दिशा में चार किलोमीटर चलता है। अब आप देखोगे उत्तर ऊपर की तरफ जाना है मतलब, तो यहाँ तक, यहाँ तक एक तो हो ही गया, इसके मतलब इतना ही होगा क्योंकि एक यहाँ से यहाँ तक था तो यहाँ से भी यहाँ तक एक होगा, और तीन जाएगा वो ऊपर, तो ये वाला एक, तीन और ये वाला एक। क्या समझ में आया? अब पूछा है कि अब वह पहले बिंदु से कितनी दूरी पर है। अब देखिए आप, कुल मिलाकर अगर मैं इस रेशियो की बात करूं, यहाँ से मैं दूसरे कलर का एक बार यूज कर रहा हूँ, ये वाला जो पूरा हिस्सा है, दो यहाँ से चला था और दो यहाँ से चला था, दो और दो कितना हो गया, चार हो गया, यानी कि यह पूरी चार किलोमीटर चला है वो। और ऊपर यहाँ से, क्योंकि दो यहाँ और दो यहाँ, चार तो हो गया, इतनी ही दूरी काउंट होगी। ऊपर कितना है, तीन, तो नीचे है चार और ऊपर है तीन। ये मत लगा देना क्योंकि यहाँ से तो मुड़ेगा वो, नीचे थोड़ी आएगा, यहाँ से मुड़ेगा वो, ठीक है, तीन। तो पूछा कौन सा है आपसे, ये वाला हिस्सा पूछा है।
अब यह बन गया आपका एक त्रिभुज जिसमें तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह। अगर आप इन दोनों को जोड़ दोगे नौ और सोलह पच्चीस, पच्चीस किसका स्क्वायर है, पाँच का, तो आपका राइट आंसर क्या रहेगा, पाँच। क्या भाई कुछ समझ में आया थोड़ा बहुत या नहीं आया? तो एक बार इस वीडियो को, मतलब इस कंसेप्ट को दोबारा से देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये और आपका बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। तो इसी वजह से बोलता हूँ एक भी कंसेप्ट मिस मत करना। आपके दस में से दस, हंड्रेड परसेंट मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आपको दिलवाऊंगा, लेकिन कंसेप्ट को एक बार आप क्लियर कर लेना। मैंने आपको काफ़ी पहले बोला था इस वीडियो के स्टार्टिंग में कि आप ए पहले नंबर पे है, बी दूसरे नंबर पे, पूरे जितने आपके छब्बीस अल्फ़ाबेट हैं इनको अच्छे तरीके से याद कर लेना डिजिट के अनुसार। तो वही उसी टाइप का क्वेश्चन डायरेक्टली दे दिया। अब जिसको ये याद होगा वो तो कर देगा, जिसको याद नहीं होगा वो कैसे करेगा। इन्होंने दे दिया डब्लू, जिसको हम बोलते हैं तेईस, स्ट्रॉन्ग इसको बोलते हैं तिरानवे, तो वीक को क्या बोलेंगे। क्वेश्चन आपका दो हज़ार इक्कीस का है, उन्नीस दिसंबर टीजीटी का। सेम पीआरटी वालों के लिए आते हैं कंसेप्ट और सेम इससे थोड़ा सा अपर लेवल आपका पीजीटी के लिए भी आता है, ठीक है। तो मतलब कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल यह क्लास रहेगी। तो डब्लू मतलब अगर डब्लू हमारे अकॉर्डिंग अल्फ़ाबेट पे कौन से पे है, तेईस पे, और एग्जामिनर ने कौन से पे दे दिया, तो तेईस पे। तो इसका मतलब जो वर्ड जो आपको अल्फ़ाबेट दिया है उसका जस्ट उसके स्थान पर आपको नंबर पुट करना है और आपका ये आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर तेईस दिया है तो उसी प्रकार से यहाँ पर आप रख दो डब्लू कितने पे है, तेईस पे, ई कितने पे है, ई पाँच पे, और ए एक पर, और के आपका ग्यारह पर। अब इनको जोड़ दो, ग्यारह और एक बारह और पाँच सत्रह और तेईस, चालीस हो जाएगा, और ये चालीस यह रहा। क्या समझ में आया? अगर नहीं आया तो दोबारा से इसको रिपीट करके देख लेना आप। अच्छा सर आपने इतने जल्दी कैसे करवा दिया, क्योंकि यहाँ डब्लू तेईस पर आता है और हमारे अनुसार भी यानी कि अल्फ़ाबेट के अनुसार भी तेईस पे आता है। तो बिल्कुल ईजी ही क्वेश्चन था ये, ये कोई मॉडरेट या डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन नहीं था। सबसे आसान क्वेश्चन अब तक यही आया है। पांच व्यक्ति हैं P Q R S T, वही अगेन इस टाइप के क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, लेकिन यह आपका दो हज़ार बीस का है शायद ही, यहाँ पर डेट तो नहीं लिखी हुई, लेकिन दो हज़ार बीस का ये मिलेगा। तो इसमें बोला है कि टी आर और एस से छोटा है, कौन, टी किससे, आर और एस दोनों से छोटा है, लेकिन हमें तो नहीं पता कि आर बड़ा है या एस बड़ा है, तो दोनों को अभी रहने दो। हाँ लेकिन टी को आप लिख दो, क्योंकि टी तो हमने कंफर्मेशन कर ही लिया कि भाई टी तो उन दोनों से छोटा है, ठीक है। क्यू टी से लंबा नहीं है तो मतलब कि क्यू नीचे आएगा, ठीक है, लेकिन एक आदमी से लंबा है, मतलब कि इसके नीचे एक आदमी और आएगा। आर एक आदमी से छोटा है, मतलब कि अगर हम एस को यहाँ पर लगा दें और आर को यहाँ पर लगा दें तो बचा कौन, पी बचा, पी को यहाँ पर रख दे। अब देखिए आप, इसमें टी आर और एस से छोटा है तो टी ये हो गया, आर और एस दोनों से छोटा है, ठीक है। क्यू टी से लंबा नहीं है, क्यू टी से छोटा है लंबा नहीं, ये भी ठीक है। लेकिन एक आदमी से लंबा है तो क्यू पी से लंबा है, ये बात भी ठीक है। आर एक आदमी से छोटा है तो आर एस से छोटा है, ये भी ठीक है। कौन सबसे लंबा है, तो भाई एस सबसे लंबा है। क्या समझ में आया? क्योंकि आपको क्या करना है, आपको पहले जितने व्यक्ति दिए हैं या तो उतने बॉक्सेज बना लो ऐसे करके। एक तरीका यह भी है कि जैसे पांच आपने इसमें बॉक्सेज बना दिए ऐसे करके। अब इसमें बोला कि टी आर और एस से छोटा है, तो इसका मतलब कि टी, टी आपका यहाँ पे आएगा, यह दो व्यक्तियों से छोटा है, या तो आर यहाँ पे आएगा या फिर आपका आर यहाँ पे आएगा, या आपका एस यहाँ पे आएगा या फिर आपका एस यहाँ पे आएगा। इतना भी देख लिया। क्यू टी से लंबा नहीं लेकिन एक आदमी से लंबा है। किसके बारे, बारे में बात करें, क्यू के बारे में, कि वो टी से लंबा नहीं है, ठीक है, लेकिन एक आदमी से लंबा है। तो आदमी कौन सा बचा, एस आ गया, आर आ गया, टी आ गया, क्यू आ गया, तो यानी पी बचा, तो वो हमने डिफाइन कर दिया। अब बात करें कि आर की, आर, आर एक आदमी से छोटा है तो इसका मतलब आर यहाँ पे आएगा, तो बचा कौन, एस। आप ऐसे भी कर सकते हो, अब डिपेंड आपके ऊपर है कि आप कैसे करना चाहते हो। तो इजी है लेकिन ये थोड़ी सी मेहनत मांगते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन। यह भी 2020 का प्रश्न है और अगेन वही आ गया कि ए एक्स का पिता है। देखिए ए पिता है मतलब कि प्लस लगा दो, क्योंकि अगर मेल आए, आदमी आए तो प्लस कर दो। एक्स का पिता है, किसका पिता है, एक्स का, तो एक्स को आप यहाँ पर लिख दो, लेकिन एक्स का हमें पता नहीं मेल है फीमेल है, इस वजह से इसके ऊपर कोई भी निशान मत लगाओ। और क्या दिया है, मैं इसको क्या ठीक कर रहा हूँ, मैं अगर इसको थोड़ा सा ऊपर कर लूँ, अब ये ऊपर भी नहीं होगा, चलिए दोबारा से बना देता हूँ क्योंकि स्पेस भी देखना होता है। ए पिता है किसका, एक्स का, ठीक है। अब आगे बोला है कि बी वाई की माता है, बी तो हमें कहीं दिख ही नहीं रहा ना वाई दिख रहा, तो इसको बाद में देखेंगे। एक्स और एक्स और जेड की बहन वाई है। अब देखो एक्स और जेड की बहन वाई है, तो यानी कि एक्स और जेड की बहन कौन है, वाई, तो वाई क्या है, बहन है किसकी, एक्स की भी और जेड की भी, तो ये भाई बहन ही मिलेंगे। एक्स और जेड का हमें नहीं पता, तो पूछा गया कि निम्न में से कौन सा कथन, हाँ बी और वाई का पूछा गया है कि अब इसको देखो बी वाई की माता है, अब ये सोलो हो जाएगा कि बी वाई की माता है, तो ऐसे कर दो कि बी तो नेगेटिव ही होगा। अब इनमें बन गया कॉम्बिनेशन, ये हस्बैंड हो गया ए, बी हो गई इसकी वाइफ। अब ये सभी तीन के तीन इनके बच्चे हो गए। असत्य कौन सा है इनमें से, क्या बी जेड की माता है, बी जेड की माता है, तो भाई ये तो बिल्कुल सत्य है। एक्स जेड की माता है, एक्स जेड की माता, बी जेड की माता है, ये तो ठीक है। एक्स जेड की माता है, एक्स जेड की माता है, यह नहीं है भाई। तो क्या मैंने ये ऑप्शन गलत लिख दिया? हाँ, शायद ऑप्शन में मिस्टेक हो गया होगा, क्योंकि यहाँ पर आएगा बी जेड की माता है तो वह भी सत्य होगा। और तीसरा है कि बी ए की माता है तो बी ए की माता, ये ये गलत। एक्चुअली पूछ क्या रहा है मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, एक बार मैं दोबारा देख लेता हूँ। इनमें से कौन सा कथन आवश्यक रूप से सत्य नहीं है? ओके, मतलब कि एक कथन इनमें असत्य है, वह बोला गया है कि असत्य कौन सा है। तो क्या हम दोबारा से बनाएं इसको, देख लीजिए फटाफट से बना देता हूँ। ए पिता है यानी ए प्लस है किसका, एक्स का। एक्स का हमें नहीं पता कि क्या है ये, मतलब लड़का है या लड़की है, लेकिन वाई लड़की है यह बता दिया। और इसकी मम्मी है बी, तो अगर इसकी मम्मी है ये बी तो दोनों हस्बैंड और वाइफ हुए। इस तरफ आ गया जेड क्योंकि यहाँ पर दिया है। अब बी जेड की माता है तो बी जेड की माता है, ये तो सत्य है, ठीक है, लेकिन पूछा क्या है, सत्य नहीं है वो पूछा है। और एक्स जेड की माता है, एक्स एक्स जेड की माता है, एक्स जेड की माता है, नहीं ये नहीं। तीसरा है बी ए की माता है तो बी और ए की माता है, ये भी नहीं। और क्या पूछा है आ, कि वाई ए का पुत्र है, कि वाई ए का पुत्र है, ये गलत हो गया क्योंकि वाई पुत्री है ए की, पुत्र नहीं, तो ठीक है ये गलत है। जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है कि बी जेड की माता है, बी जेड की माता है, यहाँ पर थोड़ा सा आपका ऑप्शन आपको करेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर शायद जेड मिलेगा स्टार्टिंग में कि जेड बी की माता है, तो इस वजह से आपका ये क्या हो जाएगा, तो ये थोड़ा सा इसमें एरर है ऑप्शंस में, ठीक है। आ, वैसे इसका ऑप्शन क्या आएगा, वाई ए का पुत्र नहीं है क्योंकि ये एक पुत्री है, ये सत्य नहीं है, ऐसा करके पूछा है, ठीक है। वो एक ऑप्शन गलत था उसमें, टेंशन मत लीजिएगा उसके बारे में, ठीक है। आगे हम देखते हैं एक आदमी पूर्व दिशा, तो वही अगेन वैसा ही एक बनाओ, पूर्व दिशा यानी कि आपका इस तरफ होगा, पश्चिम आपका इस तरफ होगा और उत्तर आपका इस तरफ होगा और दक्षिण आपका इस तरफ होगा, ठीक है। अब क्या करते हैं हम, अब हम चलना शुरू करते हैं किस तरफ, पूर्व की ओर एक किलोमीटर तक चलता है, बस यहीं रोक दो इसको। यहाँ से चलना स्टार्ट किया साहब, एक किलोमीटर इस तरफ चला तो हमने लिख दिया ये एक किलोमीटर चला है, ये लिख दिया। फिर वह दक्षिण दिशा में मुड़कर पाँच किलोमीटर तक चलता है, दक्षिण दिशा यानी कि नीचे तक आता है और पाँच किलोमीटर तक यहाँ तक चलता है, ठीक है साहब। फिर वह पूर्व दिशा में मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, अब वह दोबारा से चल पड़ा, कितना, दो किलोमीटर। इसके बाद वह उत्तर दिशा में मुड़कर नौ किलोमीटर जाता है, तो नौ किलोमीटर अब ऊपर चला गया, तो पाँच तो यहाँ तक सेम ही होगा क्योंकि पाँच नीचे आया तो पाँच ऊपर। अब यहाँ पर आ गया आपका चार किलोमीटर।
ठीक है, क्योंकि पूरा नौ है तो ऊपर चार ही बचा। अब ये कितना हो गया आपका, अब ये है आपका हो गया एक यहाँ तक और दो ये, यानी कि एक और दो तीन। तो पूछा कितना, अब उस कि, किस किस दिशा में है, मतलब अब कितनी दूरी पर है वो, तो चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, इन दोनों को जोड़ दो, पाँच का स्क्वायर पच्चीस आ जाएगा। और ऐसा क्वेश्चन सेम इससे पहले सेट में भी हम देख चुके हैं, तो यह दो बार था, तो इसी वजह से मैंने भी आपको यह दो बार करवा दिया। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। एक सीरीज दी गई है आपको D H L P T X B F J. कैसे करोगे, डी कौन से नंबर पे है, चार, चार से पी आपका सोलह पे है, तो बारह बढ़ गया, और आपका पी सोलह पे और बी दूसरे नंबर पे, अगेन आपका कितना बारह बढ़ गया, तो बारह दोबारा से बढ़ा दो आप। क्या नहीं समझ में आया, दोबारा करवा देता हूँ। देखिए डी आपका चौथे नंबर पे है या नहीं, जी है सर, और पी आपका आता है सोलहवें नंबर पे, तो कितना बढ़ा, बारह डिजिट बढ़ गए। अब सोलह से अगर आप बी पे जाओगे तो जेड छब्बीस, ए सत्ताईस, बी अट्ठाईस, ये सोलह पे है तो बारह फिर बढ़ गए। अब बारह फिर इसमें आप बढ़ा दो तो दो पे है तो बारह बढ़ा दो यानी चौदह, चौदह पे कौन आता है आपका एन, तो क्या कोई एन से स्टार्ट है, तो एन से एक ही तो ऑप्शन स्टार्ट है, आगे निकालने की ज़रूरत ही क्या है, तो इसी के साथ जाएंगे। कैसे किया हमने, फर्स्ट डिजिट को देखा कितने कितने बढ़ रहा है, जितना बढ़ा उसमें उतना ही सेम रेशियो बढ़ा दो, क्योंकि सीरीज हमेशा सेम रेशियो में ही बढ़ती है। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन था, इस पर ज़्यादा टाइम हम नहीं लगाएंगे। हाँ, यह एक अच्छा क्वेश्चन है, इस पर हम थोड़ा सा टाइम लगाएंगे क्योंकि ऐसे क्वेश्चन काफ़ी सारे कैंडिडेट गलत कर देते हैं। यह आपको थोड़ा सा बारीकी से समझ लेना है और इसमें हम ऑप्शंस का सहारा लेंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जिनको हम ऑप्शन की मदद से बिल्कुल इजी और बिल्कुल कम टाइम में कर सकते हैं। पहले स्टेटमेंट पढ़िए कि पंद्रह आदमी हैं, उनका एक समूह है, ग्रुप है कोई, जिसमें सात हिंदी पढ़ते हैं, आठ अंग्रेजी पढ़ते हैं और तीन कोई भी लैंग्वेज नहीं पढ़ते। तो हिंदी और अंग्रेजी दोनों को इकट्ठा पढ़ने वाले कितने लोग हैं? तो अब देखिए, अब सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिख दिया हिंदी, ठीक है, और हिंदी को मैं हिंदी में ही लिखूँगा, ठीक है, हिंदी। अब इसको पढ़ते हैं कितने लोग, सात लोग, ठीक है साहब, हरे रंग से हमने इसको देख लिया। अब थोड़ा कलर चेंज करते हैं, अब देखते हैं कि इंग्लिश पढ़ते हैं आठ लोग, ठीक है, मैंने इंग्लिश को ई लिख दिया और इसको पढ़ते हैं आठ लोग, ठीक है साहब। अब क्या बोला है कि ये कुल मिलाकर हैं पंद्रह इंसान, पंद्रह आदमी हैं, लेकिन पंद्रह में से तीन लोग, क्योंकि पंद्रह हैं, पंद्रह में से आपके तीन लोग तो कोई पढ़ते ही नहीं, ठीक है, तो पहले ही उनको बाहर निकाल दो, बचे कितने, बारह। तो ये बारह हैं वो जो हिंदी भी पढ़ते हैं और कुछ अंग्रेजी पढ़ते हैं। लेकिन पूछा इसके बारे में गया है, ये जो आपका बीच वाला पोर्शन है कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों जो इकट्ठे पढ़ते हैं, हिंदी भी पढ़ते हैं अंग्रेजी भी पढ़ते हैं, तो वह कितने लोग हैं।
तो अगर देखिए पहले जीरो आ गया, अगर हम यहाँ पर जीरो रख देंगे तो जीरो को तो वैसे भी आप हटा ही दोगे, क्योंकि जीरो का तो कोई मतलब है ही नहीं, क्योंकि सात और आठ पंद्रह हो जाते हैं, हमें इंसान चाहिए बारह। लेकिन अगर हम यहाँ पर तीन को रख दें, तीन, हमने कहा कि भाई वो तीन लोग हैं, अगर वो तीन लोग होंगे तो इस तरफ कितने बचेंगे, सात में से तीन घटा दिया तो सिर्फ हिंदी पढ़ने वाले हो गए आपके चार, ठीक है साहब। सिर्फ अंग्रेजी पढ़ने वाले हो गए आपके कितने, अब आठ में से आप तीन को घटा दो पाँच, और दोनों पढ़ने वाले हो गए तीन। अब आप इनको जोड़ कर देखें, चार और तीन सात और पाँच बारह, तो बारह ही लोग तो हमें चाहिए थे। यह जो आपकी टेबल आई है यही इतना ही तो हमें चाहिए था, चार और तीन सात और पाँच बारह। क्या समझ में आया या नहीं? देखिए पहले हिंदी पढ़ने वाले हैं आपके पास सात, सिर्फ हिंदी नहीं बोला इन्होंने, कहा कि हिंदी पढ़ते हैं, तो हिंदी हो सकता है कि कोई अंग्रेजी भी पढ़ता हो और हिंदी भी, तो वो भी इसी के अंदर आ गया, तो वह है सात और अंग्रेजी पढ़ने वाले हैं आठ। तो अब सात और आठ अगर देखा जाए तो हो जाते हैं पंद्रह, लेकिन इनमें से तीन कुछ भी नहीं पढ़ते, तो यानी कि व्यक्ति कम है, बारह है, लेकिन कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों को पढ़ते होंगे। तो इसी वजह से हमें इस पार्ट को निकालना है। कैसे निकालोगे अब आप देखिए, अगर आप ऑप्शन की सहायता से जाओ, आ, जीरो अगर आप रख दोगे तब अगर मतलब जीरो आदमी, अगर कोई आदमी ऐसा है ही नहीं तब तो पंद्रह हो जाएंगे, दोनों को जोड़कर देख लो हमारे पास इंसान बारह हैं। अगर आप दूसरे ऑप्शन के साथ जाओगे, तीन रख दो यहाँ पे, तो सिर्फ हिंदी पढ़ने वाले कितने हैं, सात में से तीन घटा दो, यानी कि चार लोग सिर्फ हिंदी पढ़ते हैं और आ, सात लोग हिंदी पढ़ते हैं, लेकिन सिर्फ चार सिर्फ हिंदी। और सेम इस तीन को पाँच आठ में से घटा दो पाँच, पाँच सिर्फ अंग्रेजी पढ़ते हैं। तो इस प्रकार से भी आप इसको कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर, निम्न श्रेणी में लुप्त शब्द ज्ञात करें, लुप्त शब्द ज्ञात करें। तो एक श्रेणी दी है, इसमें आपको एक लुप्त शब्द ज्ञात करना है। पहली बात तो कि ये कि यहाँ पर एक शब्द है, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर पता नहीं कितने आएंगे, और यहाँ पर पाँच, यानी एक भी है, दो भी है, तीन भी है, चार नहीं है, पाँच है। तो सीधी सी मतलब सीधी सी बात है कि जिसमें चार होंगे वही हमारा आंसर होगा। तो इसमें तो भाई तीन है, इसको तो पहले ही भगा दो यार। अब देखिए ए मतलब कि एक, फिर बी गायब कर दिया, तीन और चार दोनों इकट्ठे हैं, तीन और चार दोनों इकट्ठे आए, फिर आपका सात आठ और नौ इकट्ठे आए, तो इसका मतलब एक, एक वो तो अकेला ही रहेगा, तीन चार इन दोनों का एक पेयर, सात आठ नौ इनका भी पेयर। इसका मतलब जो चार वर्ड आएंगे वो एक साथ के क्रमबद्ध तरीके से मिलेंगे, क्योंकि आगे भी U V W X Y तो यह भी इकट्ठे हैं, तो एल एम एन ओ हो सकता है ये भी, अभी इसको पेंडिंग में रखते हैं। एन ओ पी क्यू ये भी हो सकता है, इसको ये भी पेंडिंग में रखते हैं। एम एन ओ पी, तो इसका मतलब यहाँ से भी हमारा क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा। तो चलिए इसके लिए फिर हम तीसरा तिगड़म लगाते हैं, वह कौन सा आपका, पहला हमारे पास एक, पहले नंबर पर, फिर आपका एक का स्पेस दे दिया, फिर आपका मतलब बीच में दो नहीं आया, मैं रेड कलर से लिख देता हूँ यहाँ पर, बीच में दो नहीं आया, तब आपका आया तीन और चार। फिर जितने अक्षर आए, दो आए थे, फिर उतने ही नहीं आए, मतलब पाँच और छः नहीं आए, फिर तीन अक्षर आए, फिर तीन ही इनके बीच से मिस भी रहेंगे, नौ तक तो आ गया, दस ग्यारह और बारह यह नहीं आएंगे, फिर कौन से आएंगे, तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। तो इस वजह से हम एम एन ओ पी के साथ जाएंगे, एम तेरह एन चौदह ओ पंद्रह पी सोलह। क्या समझ में आया? दोबारा करवा देता हूँ। एक पहले नंबर पे आता है, सी और डी, यानी एक के ए के बाद अगर आपने एक डिजिट को गायब कर दिया, एक अल्फ़ाबेट को गायब कर दिया, किसको, बी को गायब कर दिया, तो फिर सी और डी आ गए, तो मतलब क्या हो गया आपका तीन और चार। फिर तीन डिजिट हैं आपके और यहाँ पे कितने थे आपके दो, तो जितने आए उतने ही गायब कर दो, पाँच और छः को गायब कर दो तो सात आठ नौ आपके सामने हैं, तो इन सात आठ नौ तीन डिजिट थे, अगले तीन डिजिट गायब कर दो, दस ग्यारह बारह, तो आपके आएंगे तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, तो यही आपका राइट आंसर रहेगा। तो चलिए इसके बाद हम अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। इस टाइप के आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखकर जाना। अमित प्रकाश के पश्चिम में है, तो हम ऐसे करेंगे इसको, ठीक है, और यहाँ पर लिख देंगे आपका वही अगेन पूर्व, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण, ठीक है। किसकी बात की है? बात की है आपके अमित की और प्रकाश की। प्रकाश के पश्चिम में है तो हम प्रकाश को यहाँ मानेंगे और अमित को यहाँ मानेंगे। अमित को मैंने लिख दिया ए, प्रकाश को लिख दिया मैंने पी, ठीक है साहब। और सुमित के उत्तर में है। अब सुमित, सुमित का उत्तर किस तरफ होगा? सुमित का उत्तर होगा ऊपर, तो हम क्या सुमित को यहाँ मान लें? तो सुमित को मैं, मैंने लिख दिया एस। अब सुमित का उत्तर तो ऊपर की तरफ ही होगा, अमित के बारे में बात कर रहे हैं। तरुण, तरुण सुमित के पूर्व की ओर है, तरुण यानी कि टी, सुमित यानी कि एस के पूर्व की ओर है। पूर्व होता है इस तरफ, तो इस तरफ है, इस तरफ कहीं पे भी लगा दो आप, चलिए आप यहीं पर लगा दो, कौन? तरुण टी, यह भी कंसेप्ट हो गया। तरुण अमित के संदर्भ में किस दिशा में है? तो तरुण की बात की गई है यानी कि अमित के, यानी कि इसकी दिशा में, तो यह बिल्कुल इसके ठीक सामने है, तो इसके ठीक सामने कैसे होगा ये? आ, तो इसके ठीक सामने होगा। तो पहले तो अमित को देखिए आप, अमित कहाँ पर है? ऊपर की तरफ है ये वाला। अब इसके संदर्भ में किसको पूछा है? इसको पूछा है, किसको? टी को, लेकिन पूछा किसको है? तरुण को। तो हमें तरुण की लोकेशन बताना है कि इसके पॉइंट से अगर खड़ा होकर देखें तो कहाँ पर होगी। तो इसकी दो ही डायरेक्शन है। देखिए ऊपर तो वो है नहीं, तो उत्तर तो जिस भी उसमें आपका होगा तो उसको तो पहले ही काट दीजिए उत्तर। पश्चिम इसके पीछे भी नहीं है तो पश्चिम वाला भी जहाँ पर पश्चिम होगा तो आप उसको भी उड़ा दीजिए। पश्चिम कहाँ पर आपका ये है आपका, क्या वो सिर्फ दक्षिण में है तो इसको भी उड़ा दीजिए। बचा कौन सा आपका दक्षिण पूर्व, कि वह नीचे भी होगा और फिर थोड़ा सा पूर्व की दिशा में भी होगा, क्योंकि दक्षिण में तो आपका सुमित है और पूर्व में आपका कौन है, ये पीछे हमने किसको माना था, प्रकाश को, तो यह आपका दक्षिण पूर्व में होगा कौन, तरुण। तो थोड़ी सी जो आपकी ये दिशाएं हैं आठ प्रकार की, तो उस पर आप थोड़ा सा काम कीजिए। एक आपके घर में एक चार्ट बनाकर लगा दीजिए। चार्ट कौन सा साहब, ऐसे लिखिए, यहाँ पर आप लिखिए पूर्व, यहाँ पे आप लिखिए पश्चिम, यहाँ पर उत्तर, यहाँ पर दक्षिण, ठीक है। और यहाँ पे ऐसे क्रॉस करके अब यहाँ पे यह जो है आपकी दक्षिण पूर्व और यह है, सॉरी यह दक्षिण पश्चिम, यह है आपकी दक्षिण पूर्व, ठीक है। इस इस प्रकार से आपको लिखना है। और यह हो गई आपकी आ, उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व। यह आठ दिशाएं हैं, इनको आप लिख कर लगा दीजिए। चलिए आपका एक काफ़ी इंटरेस्टिंग मेथड है ये भी। ड्राइवर को लिखते हैं बारह और पेडिया स्ट्रेन को लिखते हैं, पेडिस्ट्रेन को लिखते हैं बीस, एक्सीडेंट को लिखते हैं सोलह। क्या लिखते हैं, पेडिस्ट्रेन को बीस और ड्राइवर को बारह और एक्सीडेंट को सोलह। तो कार को क्या लिखेंगे, तो पहले इसी को पकड़ लीजिए। ड्राइवर मतलब कि डी चार पर, आर मतलब कि अट्ठारह, आई मतलब कि नौ, वी मतलब कि टी यू वी बाईस, ई पाँच और आर अगेन अट्ठारह। तो इसको लिखते हैं जस्ट नौ नंबर। तो नौ को आप क्या करोगे इसके लिए, ठीक है, इतना साहब हम कर लेंगे। लेकिन अगर आप इसमें देखोगे आ, बहुत सारे कैंडिडेट इसके साथ चले जाते हैं, यह भी सही है। लेकिन अगर आप इसमें देखोगे कि इसमें आपको सबसे पहले जब कुछ समझ में ना आए तब आपको ध्यान देना है कि ड्राइवर छः अल्फ़ाबेट का प्रयोग किया गया है, D R I V E R, तो छः को गुना दो से करते हैं तो बारह। पेडिस्ट्रेन में आपको दिया गया है दस डिजिट, तो इसमें भी अगर आप दो से मल्टीप्लाई कर देंगे पेडिस्ट्रेन में तो आपको बीस आंसर आएगा। एक्सीडेंट में आठ है ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो दो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो इसमें तीन है तो तीन को दो से मल्टीप्लाई करोगे तो छः। तो बिल्कुल था आसान, लेकिन काफ़ी बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं। इसमें आपको एक वर्ड इनमें कुछ गलत करके दिया है तो हमें वह ढूंढना है। कैसे ढूंढोगे देखते हैं। देखिए हमने एक बात को देखा कि उनहत्तर पचपन छब्बीस तेरह और पाँच, यह आरोही क्रम है। आरोही क्रम कौन सा हो, सॉरी आरोही नहीं अवरोही, अवरोही, ठीक है। आरोही चढ़ते क्रम और अवरोही यानी कि उतरते क्रम, आरोही चढ़ते और अवरोही उतरते क्रम। तो उतरते क्रम में ये दी गई है, अगर आप पीछे देखोगे तब होगा आपका ये आरोही, ठीक है।
तो उनहत्तर में से क्या घटाएं कि आपका पचपन आ जाए, तो हमने घटा दिया साहब चौदह, ठीक है। और अब इसका डिफरेंस कितना हो गया, चौदह होगा ये कितना, हाँ ये तेरह चौदह, हाँ ये चौदह हो गया। अब इसके बाद पचपन में से क्या घटाएं कि छब्बीस आ जाए आपका, पच्चीस और चार उनतीस हो गया। अब इसमें से क्या घटाएं कि आपका ये तेरह आ जाए, तब आपका तेरह और यहाँ पर पाँच। क्या लॉजिक बना, नहीं बना, तो कोई नहीं, दूसरा लॉजिक ट्राई करते हैं। चलिए इसमें भी थोड़ा सा अलग पैटर्न लगेगा, मैं आपको इसको भी लास्ट में करवाऊंगा। मुझे याद है कि एक क्वेश्चन मैंने आपको पहले छोड़ रखा है ऊपर और एक ये, इसको हम थोड़ा सा बाद में देखेंगे क्योंकि जो पहले इजी है वह करवा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आपका एक श्रृंखला दी गई है और इसमें पूछा गया है कि गलत कौन सा है। तो अब आप बिल्कुल ईजिली बता दोगे। देखिए यह भी पूरी पूरी एक सीरीज़ है, इसमें अगर आप नोटिस कर रहे हो जीरो तीन नौ बारह छत्तीस उनतालीस बयालीस एक सौ बीस तीन सौ साठ। तो पहली बात तो कि ये हमें लगभग लगभग तीन के मल्टीपल लग रहे हैं। तो अब आप इसको कैसे करोगे कि जीरो से तीन पे हम कैसे आएंगे, प्लस तीन कर दिया, ठीक है साहब। अब तीन से नौ पर जब आते हैं, एक बार तीन से गुना करके देखना, प्लस तीन प्लस गुना तीन, ठीक है। क्या यही पैटर्न आगे फॉलो होगा? थोड़ा सा आगे करके देख भी लो, आगे दोबारा प्लस तीन कर दो, नौ में प्लस तीन बारह, फिर आगे आप इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो। समझे कुछ? पहले तीन जोड़ रखा है फिर तीन से गुणा कर रखी है। जीरो से तीन पर कैसे गए हम? पहले हमने तीन इसमें जोड़ दिया, जीरो में तीन जोड़ेंगे तो तीन, अब गुणा कर दो तीन की तीन के साथ नौ, अब जोड़ दो तीन बारह, अब गुना कर दो छत्तीस, अब जोड़ दो तीन बयाल उनतालीस, अब गुना कर दो। तो यहाँ पर मतलब गुना करनी थी, ठीक है, तो ये गलत हो गया यहाँ पे। तो यही पूछा है कि आपका गलत कौन सा है, तो तीन दिसंबर 2023 को आया है ये, बयालीस है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो। इसके बाद हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका यह रहा आपका अगला प्रश्न। देखिए यह है आपका सोलह माइनस चार, इसको बोला गया है आपका दो, और नौ माइनस तीन इसको बोला गया है आपका दो, और इक्यासी माइनस तीन इसको बोला गया आपका चार। तो चौंसठ माइनस चार क्या होगा? अब यह थोड़ा सा दिमाग घुमा सकता है, क्योंकि वैसे तो लोग दो बोल देंगे यहाँ पर, वैसे तो लोग दो बोल दें क्योंकि यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी चार है, तो या तो चार के साथ या फिर आप दो के साथ यहाँ पर जाओगे। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ देखनी है, क्या यहाँ पर जो सोलह है यह किसका स्क्वायर है, चार का, और यह किसका स्क्वायर है, तीन, सॉरी नौ, यह तीन का, और इक्यासी किसका स्क्वायर है आपका, नौ का, ठीक है। और सेम अगर हम चौंसठ की बात करें, आ, अगर हम चौंसठ की बात करते हैं तो वह किसका स्क्वायर है आपका आठ का, ठीक है। तो आठ के साथ क्या रिलेशन बनता है इसका देखते हैं। तो क्या कुछ थोड़ा बहुत समझ में आ रहा है? अगर हम, क्योंकि मैंने आपको पहले बोला था कि ये थोड़ा सा आपका दिमाग दिमाग है जो वो घुमा सकता है। अगर हम यहाँ पर जो आपका 64 है अगर उसको देखें, क्या ये आपको चार का क्यूब नहीं लग रहा? चार का क्यूब है और ये इक्यासी क्या है आपका? इक्यासी आपका तीन की, अगर आप तीन गुना तीन, नौ गुना तीन, सताईस गुना चार कर दोगे, यानी कि जो आपका यहाँ पर सोलह माइनस चार दिया है, इस चार को पकड़ो, उस चार को अगर आप स्क्वायर करोगे यानी चार गुना चार करोगे तो सोलह आएगा। यह जो तीन दिया है, तीन का अगर स्क्वायर करोगे तो नौ आएगा। यहाँ पर जो तीन दिया है अगर उसका स्क्वायर का स्क्वायर करोगे तो इक्यासी आएगा। और यहाँ पर चार से चौंसठ कैसे बन सकता है? तो ऑफिशियली कि आपका चार गुना चार गुना चार ही बन सकता है। तो हमें यहाँ से ये बनाना है, तो सीधी बात ये है। तो हमारे पास ऑप्शन है तीन दो चार छः, तो आपका राइट आंसर क्या रहेगा? चार। तो चार आपका राइट आंसर रहेगा, है ना। तो कि चार से ही आपका चौंसठ बन सकता है। तो थोड़ा सा अलग टाइप का एक क्वेश्चन था, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं, सेम है ये तो आपका डी चार पर चार और जे के ग्यारह, सात जुड़ गया। के के बाद आता है आपका ग्यारह, ग्यारह पर है, ग्यारह के बाद आता है आपका पी क्यू सोलह पर। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ चार से जे के सात जुड़ गया। इससे अगले पे जाते हैं, क्यू कितने पे? सत्रह पे, तो छः जुड़ गया। क्या अभी हम पाँच जोड़ कर देखें तो पाँच पे क्या आएगा? वी. वी से कौन कौन से स्टार्ट है? या तो आपका कट गया, ये भी कट गया, तो क्योंकि बाईस आएगा तो सात छः पाँच ऐसे चलेगी सीरीज, फिर उसके बाद चार, ठीक है, तो वी आएगा, तो वी टी यू आएगा या वी यू डब्ल्यू आएगा। इसके बाद दूसरी सीरीज देखते हैं, बी दो प्लस सात नौ प्लस छः पंद्रह प्लस पाँच बीस, तो वही सीरीज है आपकी सात छः पाँच। यही तीन डिजिट आपको हर एक अल्फ़ाबेट के साथ जोड़ने हैं, तब आपका क्या आएगा? वी टी यू, ठीक है। चलिए कुछ ही क्वेश्चंस हमारे रहते हैं, देखते हैं कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, छः क्वेश्चन हमारे बचते हैं और यह हम अगले दस से बारह मिनट में कर लेंगे। और सो don't worry, क्योंकि आप भी तकरीबन एक सवा घंटे से हमारे साथ बैठे हुए हो और दो क्वेश्चन हमारे और भी बचते हैं जो कि मैंने आपको छुटवा रखे हैं, तो उसको भी मैं करवाऊंगा, ठीक है, don't worry. तो चलिए अब इसको हम देख लेते हैं। यह लिखा है कि किसी कूट भाषा में प्रोजेक्ट को C E O R P R T लिखते हैं और प्लेन को ई एल एन पी लिखा जाता है, तो ऑर्गेनाइज्ड को क्या लिखेंगे? तो सबसे पहले तो आप इसमें एक चीज़ नोट कर लो, प्लेन को ई एल एन पी लिख दिया। यहाँ पर पाँच आपके अल्फ़ाबेट थे, यहाँ पर चार, तो मतलब कि एक एक करके गायब कर रहा है, लेकिन गायब कौन सा हुआ इसमें, ए नहीं आया। तो पाँच हैं तो पाँच के ठीक मिड वाला सेंटर वाला नहीं आया। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रोजेक्ट में सात हैं, अगर हम जे को छोड़ दें तो क्या इसमें ठीक है, इसमें वही पैटर्न लगा रखा है कि ऑर्गेनाइजर में भी आपका सेम पैटर्न लगेगा। यहाँ पर थे आपके सात अक्षर, सात में से ठीक जो बीच वाला है उसको गायब कर दिया। यहाँ पर थे आपके पांच अक्षर, पांच में से जो ठीक बीच वाला था उसको गायब कर दिया। तो ऑर्गेनाइजर में आप देख लो कितने हैं, चार दो छः और तीन नौ है, तो नौ में से चार इस तरफ छोड़ दो, चार इस तरफ छोड़ दो, तो एन आपका गायब हो जाएगा। तो एन क्या हो जाएगा आपका गायब। तो एन तो हमने चलिए गायब कर ही दिया, वैसे एन एन है नहीं, एन है भी नहीं। तो इसको कैसे लिखेंगे, आपने ये कैसे लिखा, पी आर ओ को हमने लिखा, पी कहाँ चला गया आपका, पी, इसके बाद चला गया आपका आर, तो यह दोनों यहाँ पर चले गए। और टी बिल्कुल जो लास्ट वाला था, जो लास्ट था वह रहा लास्ट में, इसमें ई, इसमें ई आ गया पहले, ठीक है। ऐसा भी बन सकता है, लेकिन I think यह काम नहीं करेगा। तो दूसरा कौन सा हमने वो है बीच वाला हटा के, हाँ ये बनेगा कि इसमें आपने अगर बीच वाला हटा दिया, जे हटा दिया, अब जितने भी आपके अल्फ़ाबेट बचे हैं उनको आप क्रमबद्ध तरीके से लगा दीजिए, लगा दीजिए क्रोनोलॉजिकल काल में। इनमें पहले कौन सा, सबसे पहले कौन सा है, सी है, तो यह आ गया सी। सी के बाद कौन सा आता है हमारे पास, ई, तो यह आ गया ई। ई के बाद कौन सा है, ओ, फिर पी, फिर आर और फिर टी। तो ठीक इसी में भी इसी प्रकार से किया गया है। सबसे पहले ए है तो ए तो हमने काट ही दिया, इसके बाद ई, फिर एल एन पी, तो इसमें भी सेम ऐसा ही रहेगा क्योंकि हमने एन तो काट ही दिया। तो इसमें ऑर्गेनाइजर में ए पहले है, इसके बाद फिर कौन सा आएगा, ये वाला डी, डी आएगा, फिर कौन सा ई है, क्या जी, हाँ जी भी है, फिर आई है, ओ आर और एस। ये है हमारा A D E G I O R S, A D E G I O R S, option D में है ये। थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है लेकिन ऐसा आ जाता है कई बार, सो कर लीजिएगा इसको। तो मैं कितनी बार कराऊं, यह अगर कोई भी देखे इस वीडियो को तो यह आपके लिए है कि यह उत्तर पश्चिम कैसे आएगा, कमेंट करके आपको मुझे बताना है, ठीक है। तो दिए गए विकल्पों में से एक अलग को चुनना है। देखिए सारंगी, गिटार, वीणा और बांसुरी। देखिए जो सारंगी होती है उसके अंदर स्ट्रिंग्स होती हैं, तार, गिटार के अंदर भी तार होते हैं, वीणा के अंदर भी, लेकिन बांसुरी आपकी मुख की हवा से बजती है तो उसके अंदर तारे नहीं होते, तो इस वजह से आपका बांसुरी आ गया। और यह इस प्रकार के क्वेश्चन कि विषम को चुनिए, अलग को चुनिए, ऐसा पूछा ही जाता है। चलिए अगला प्रश्न, यदि ए विभाजन को वही जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में देखा था, हमने क्या करना है, सबसे पहले इसको लिख लेना है कि जो ये जो यहाँ पर दिया गया है बारह बीस बारह आठ दो और छः, ठीक है साहब। अब अब जो भी यहाँ पर दिए गए हैं इन दोनों के बीच में सी और फिर बी, पहले ऊपर लिख दीजिए सी और फिर बी, ए डी, ए यहाँ पे और डी यहाँ पे, ठीक है साहब। अब ए, यदि ए विभाजन को बताता है, जहाँ पर ए है वहाँ पर आप भाग दे दीजिए। बी योग को बताता है, बी योग को, सी घटाने को बताता है और डी गुणन को बताता है। तो भागु योग मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि भागु योग के हिसाब से आपको चलना है। भागु योग, भा यानी कि आपका भाग, और फिर गुण आएगा आपका, फिर आपका योग है प्लस आएगा और फिर लास्ट में आएगा घटा। तो अगर आप स्टार्टिंग में आप यहीं से आपको सोल्व करना पड़ेगा तो आठ को दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा चार। अब चार गुना छः कितना आएगा आपका चौबीस, तो यहाँ से निकल कर आ गया चौबीस। अब चौबीस और आपका बीस, चौवालीस, चौवालीस में से अगर आप बत्तीस को घटा दें, बारह को घटा दें, कितना बचेगा आपके पास थर्टी टू, यानी कि आपका बत्तीस बचेगा। क्या समझ में आया या नहीं आया? पहले आपको जो भी स्टेटमेंट दी है पहले उसको लिख डालिए, ऊपर उनके जो सिम्टम दिए गए हैं जो बीच वाले उनको लिख दीजिए। अब लास्ट में लिखिए उनके ठीक बीच में जिसका जो मतलब है और उसको सोल्व कर दीजिए। अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा से देख लीजिएगा। यह क्वेश्चन भी चलिए इसको तो मैं करवा ही देता हूँ, क्योंकि आज की इस वीडियो में यदि हमने 50 से 70 50 जितने भी क्वेश्चन किए उसमें से 7-8 बार तो इस टाइप के क्वेश्चन आ गए। तो एक यह भी बताता है कि हर वर्ष यह पूछा ही जाता है, तो थोड़ा ध्यान से। ए दक्षिण दिशा में 8 किलोमीटर चलता है, तो वही अगेन उसी फॉर्मूले को अपनाइए, यहाँ पर लिखिए, ऐसे करके लिखिए, पूर्व यहाँ पे है आपका, पश्चिम यहाँ पे, उत्तर यहाँ पे, दक्षिण यहाँ पे। ए 8 किलोमीटर दक्षिण में चलता है, दक्षिण है नीचे की तरफ। दूसरे पेन के साथ बनाता हूँ मैं, कितने नीचे चला 8 किलोमीटर, ठीक है साहब पहुँच गया। अब, अब यह दाईं तरफ मुड़ता है 6 किलोमीटर इस तरफ, ठीक है साहब। अब और पुनः उत्तर, उत्तर पूर्व दिशा में मुड़कर 10 किलोमीटर चलता है। अब भाई उत्तर ऊपर की तरफ और पूर्व उस तरफ, यानी कि ठीक बीचों बीच चलेगा ऐसे, क्योंकि उत्तर और पूर्व इसके तो यही हो गया अगर आगे चलता तो, लेकिन चला है 10 किलोमीटर। तो 10 किलोमीटर कहाँ होगा, देखिए 8 का स्क्वायर होता है चौंसठ, छः का स्क्वायर 36, अगर आप दोनों को जोड़ोगे 100, और 100 किसका स्क्वायर है 10 का, तो मतलब यहीं पर पहुंचा वो, तो इस वजह से वो 0 किलोमीटर। उसने कोई डिस्टेंस अगर पूछे तो अब वह है किस बिंदु पर है, अब वह उसके पहले ही बिंदु पर है। ए प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, 0 किलोमीटर पर। क्या समझ में आया आपको? चलिए एक क्वेश्चन और है आपका, और यह वह क्वेश्चन है अगर आपको ध्यान हो तो, कि मैंने इसको पहले करवाया था, उसके अंदर ऑप्शंस गलत दे दिए थे, ये वही क्वेश्चन है, उसके अंदर ऑप्शंस गलत थे, आपको दोबारा दिखवा, दिखा भी दूंगा। ए एक्स का पिता है, ए ऊपर है, एक्स इसका पिता है, ये ठीक है।
ए एक्स का पिता है, ए पिता है एक्स का, हमें एक्स का नहीं पता कि ये लेडीज़ है या जेंट्स है। बी वाई की माता है, बी और वाई का हमें नहीं पता कौन है। एक्स जेड की बहन वाई हो, एक्स व जेड की बहन, तो एक्स और जेड की बहन हो वाई, तो वाई लेडीज है। और यहाँ पर बोला है कि बी वाई की माता है, तो बी माता है, ले, लेडीज है तो नेगेटिव लगाएंगे। अब इन दोनों में डबल लाइन मतलब ये हस्बैंड और वाइफ है ए और बी। तो पूछा है कि इनमें से बताओ कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो अब ध्यान देना, अब जो ए है क्या है कि बी ए की पत्नी नहीं है, कि बी ए की पत्नी नहीं है, भाई ये तो गलत है क्योंकि पत्नी तो है। दूसरा देखते हैं, बी की एक पुत्री है, तो ये बी की एक पुत्री है, हाँ तो पुत्री तो है, ये ठीक हो गया आपका। अगला एक्स ए का पुत्र है, एक्स ए का पुत्र है, ऊपर क्या दिया था कि भाई हमें नहीं पता कि ये पुत्र है या पुत्री है। और लास्ट में दिया है कि वाई जेड की बहन है, तो वाई और किसकी बहन है, जेड की, ये भी सही है। और बी की एक पुत्री है, ये भी सही है। बी ए की पत्नी नहीं है, बी ए की पत्नी नहीं है, ये गलत है। और क्या दिया है, एक्स ए का पुत्र है, एक्स, भाई हम कैसे मान ले कि ये पुत्र है पुत्री है क्या है, क्योंकि यहाँ पर तो ऐसे दिया है कि एक्स का पिता ए है, तो इसके बारे में तो कोई डिफाइन नहीं किया गया था, तो इस वजह से हम इस ऑप्शन के साथ जाए। और I think ये दोनों एक ही क्वेश्चन है, क्योंकि मेरे को लग रहा है कि यहाँ पर भी कुछ टाइपिंग मिस्टेक हो गई है या फिर क्वेश्चन ही कुछ ऐसा है। तो चलिए एक बार मैं अभी चेक कर लेता हूँ। सो दोस्तों मैंने अभी अभी चेक किया है कि इसमें हमसे ही कुछ टाइपिंग मिस्टेक हुई है और यहाँ पर जो ये नहीं वर्ड है ये नहीं आएगा, ठीक है। इसमें है कि बी ए की पत्नी है जो कि बिल्कुल सही बैठता है, बी की एक ही पुत्री है ये भी सही बैठता है, वाई जेड की बहन है ये भी सही बैठता है, एक्स ए का पुत्र है यह सही नहीं बैठता क्योंकि एक्स का जेंडर डिफाइन नहीं किया गया, एक्स एक लड़की भी हो सकती है और एक लड़का भी। तो यही था वो आपका क्वेश्चन। और I think यह क्या लास्ट क्वेश्चन है हमारा, हाँ तो यह हमारा सबसे आखिरी क्वेश्चन है। तो एक और इसी टाइप का ऊपर क्वेश्चन था जिसको मैंने आपको बोला था कि बिल्कुल बाद में आपको कराऊंगा, तो ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है और ये दो बार पूछा गया जिसके अंदर आपकी ऑप्शन में मिस्टेक थी और हमने सेम वहीं से उठाया था वो, तो इस वजह से हमसे भी मिस्टेक हो गई। तो लेकिन आप लोगों ने चैलेंज भी किया होगा जिन्होंने पिछला HTET दिया था, शायद वो 2021-20 का था तो काफ़ी पुराना हो गया चलिए अब तो, लेकिन इसमें हमने सही किया है, इसमें नहीं वर्ड नहीं आएगा, ठीक है। तो एक तो आपका यही डाउट दूर हो गया और एक दो क्वेश्चन और बचते हैं जो कि इसी वीडियो में मैं अभी आपको करवा दूंगा। तो लगभग आज की इस वीडियो में हमने पिछले चार से पाँच सालों के जो क्वेश्चंस हैं उनको किया है। ये वाला आपका क्वेश्चन था, चलिए एक बार इसको भी हम लोग देख लेते हैं। सो गाइज मैंने इसको दोबारा से चेक किया है और इसको हमने उठाया था आपके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन से, तो मैंने यही देखा कि इसका कोई एक लॉजिक बनता ही नहीं और मैं आपको गलत बिल्कुल भी नहीं करवाना चाहता, क्योंकि एक दो क्वेश्चन जिसको मैंने आपके आपको पहले ही बोल दिया था कि इसको आप छोड़ दीजिए, तो मुझे उसमें डाउट लगा था, तो ये पाँच इन्होंने डाल दिया क्योंकि इसके अंदर कोई लॉजिक तो नहीं बन रहा। देखिए अगर हम पाँच को हटा दें तो इसका मतलब सभी के अंदर कुछ ना कुछ लॉजिक लगना चाहिए, तो इसके अंदर क्या लॉजिक लगता है? क्योंकि अगर मैं बात करूं जस्ट एक कि पाँच एकमात्र ऐसी संख्या है जो कि पाँच से भाग होती है, तो पचपन भी है, तो ना तो ये लॉजिक लगता। अगर हम बात करें इसकी कि आपकी डिविजिबल और नॉन डिविजिबल की, क्योंकि अब पचपन ग्यारह से भाग होती है, उनहत्तर तेरह से भाग होती है, तो बाकी अगर हम बात करें कि तेरह से भाग होती है, जैसे तेरह तेरह से भाग, छब्बीस तेरह से भाग, उनहत्तर तेरह से भाग, या तो फिर ये वाला मिस्टेक दे दिया इन्होंने यहाँ पर, यहाँ पर I think बावन हो सकता था, सॉरी ये भी नहीं होगा, उनहत्तर भी आपका ये नहीं होगा, यहाँ पर सिक्सटी फाइव हो सकता था। तो पाँच इन्होंने आंसर दिया है, तो मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया और मैं आपको गलत नहीं करवाना चाहता। फिर भी अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देखते हो, अगर आपके दिमाग में कोई भी लॉजिक आता है तो आप कमेंट करके बता देना, क्योंकि बाकी जो बच्चे हैं उनको भी पता लग जाएगा। चलिए और देख लेते हैं, अगर मैंने आपको कोई एक क्वेश्चन और शायद छुड़वाया था तो वह भी एक बार देख लेते हैं। यह तो मैंने आपको ऑलमोस्ट करवा ही दिए और यह आपके नब्बे मिनट की एक लेक्चर रहा है, काफ़ी शानदार आज का लेक्चर, मुझे काफ़ी मज़ा आया आप लोगों के साथ काफ़ी सारी डिस्कस करके। हाँ, जो यह क्वेश्चन है इसके ऑप्शंस में मिस्टेक है, इसके ऑप्शन में मिस्टेक है। इस क्वेश्चन को मैंने अभी जस्ट नीचे करवाया है और उसमें भी टाइपिंग मिस्टेक हो गई थी, तो यह दो बार पूछा गया है अलग अलग वेरियस एग्जाम में, लेकिन दोनों बार H TET H TET T G T के अंदर पूछा गया है। तो ये ऑप्शन आपका, ये वैसे आंसर तो सही है, ठीक है, वाई ए का पुत्र है, वाई, ठीक है, क्या पता नहीं ये, क्योंकि हमें वाई वाई तो एक लड़की है, आ, क्योंकि यहाँ पर इसका पहला ही ऑप्शन मिस्टेक कर दिया गया है, तो और ये है, ये टाइपिंग मिस्टेक में नहीं, ये पीछे से ही मिस्टेक था, क्योंकि इसको हमने दोबारा से देख लिया है अच्छे तरीके से। तो क्या एक क्वेश्चन और था, अगर होगा तो मैं ज़रूर करवा दूंगा अभी आपको, आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर जिसने इतने सारे क्वेश्चन किए होंगे तो यह भी हमने कर लिया था, तो अगर जिस भी इंसान ने इतने सारे क्वेश्चन किए होंगे, हाँ एक ये है, चलो इसको देख लेते हैं पहले एक बार। वैसे मैं इस क्वेश्चन को आपको करवा तो दूंगा, लेकिन इसमें I think कुछ गलत दे रखा है, चलिए एक बार पहले इसको कर ही लेते हैं। देखिए यहाँ पर दिया है आपके सामने 135, 236, 353, 552 और 739। 135 से जब आप 226 की तरफ जाएंगे तब आपका जो डिफरेंस होगा वो इक्यानवे नंबर का होगा। 226 से तीन सौ तिरपन अगर आप इस पे जाएंगे तब आपका डिफरेंस होगा 127 नंबर का, हाँ ठीक है। और यहाँ से जब आप पाँच सौ बावन की तरफ जाएंगे तब आपका डिफरेंस होगा ये एक सौ निन्यानवे नंबर का।
एक सौ निन्यानवे या ज़्यादा, सॉरी दो सौ निन्यानवे। और लास्ट वाला अगर आप यहाँ से आगे बढ़ेंगे पाँच सौ बावन से सात सौ उनतीस, यह आपको देखने को मिलेगा वन हंड्रेड एटी सेवन, एक सौ सतासी। ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट मुझे इस वजह से लगा क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आपका आ जाता है छत्तीस, छत्तीस का आंकड़ा है आपका। एक सौ सत्ताईस से एक सौ उनतालीस, छत्तीस दूनी बहत्तर हो गया, ठीक है। अगर अब आप इसके अंदर एक सौ, यहाँ पे छत्तीस आए, यहाँ पे बहत्तर, तो इसके हिसाब से तो एक सौ आठ आना चाहिए था, लेकिन आया कितना, यह आया आपका ओनली एटी एट, ठीक है। या तो फिर ये क्वेश्चन में मिस्टेक दी हुई है क्योंकि यहाँ पर आपका हमारे अनुसार लास्ट में है ये। अगर हम एक सौ आठ बढ़ा दें तब कितना आएगा, एक सौ, अगर आप इसमें एक सौ आठ जोड़ेंगे तब बताइए तब कितना आएगा। आप इक्कीस और बढ़ा दीजिए, आप इसमें, इसमें आप इक्कीस नंबर, इक्कीस मार्क्स और बढ़ा दीजिए, यानी कि आपका तकरीबन सात सौ साठ के आसपास ये जाएगा, ठीक है। या फिर अगर हम अपने ऊपर वाले हिसाब से चलें तब एक सौ निन्यानवे का डिफरेंस आया था। देखिए दोबारा समझा देता हूँ, यहाँ पे आपका कितना है, सत्ता इक्यानवे का फ़र्क हो गया, ठीक है। यहाँ पे है आपका एक सौ सत्ताईस का, ठीक है। यहाँ पे है आपका एक सौ निन्यानवे का। अब देखिए इसके अकॉर्डिंग आगे इन दोनों में कितना डिफरेंस होना चाहिए, इसमें होना चाहिए आपका यहाँ से यहाँ तक आपका छत्तीस का हुआ, यहाँ से यहाँ तक आपका बहत्तर का हुआ, तो यहाँ से यहाँ तक आपका एक सौ आठ होना चाहिए, तो यानी कि एक सौ आठ होगा, तब इसमें एक सौ आठ और जोड़ दीजिए एक सौ निन्यानवे में दो सौ सात, अब दो सौ सात को इसमें जोड़ दीजिए आप, मतलब पाँच सौ बावन में, तो यानी कि सात सौ उनसठ आपका आंसर होना चाहिए था, और यहाँ पर दिया है सात सौ उनतालीस, तो हमारे अनुसार तो ये लास्ट आपका इसमें बताया गया है, लेकिन इसमें जहाँ से हमने क्वेश्चन उठाए हैं यहाँ पे दिया है आपका ये ऑप्शन सी, या फिर वो बाई मिस्टेक दे गए, तो यहाँ पर ये ये देना था, तो हमारे अनुसार ये आता है, तो इस वजह से मैंने इसको आपको बोला था कि बिल्कुल लास्ट में करेंगे। और आपके जितने क्वेश्चन हैं मैंने आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से करवा दी। क्या हमारा और कोई क्वेश्चन बचता है? एक बार कोई और भी देख लेता हूँ अगर कोई और बचता है तो। यह भी हो गया, ये भी हो गया, हाँ <clears throat> ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये ऑलमोस्ट आपके और तो मैंने सभी के सभी क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे तरीके से आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। एक ही क्वेश्चन था जिसमें थोड़ा सा ये वाला डाउट लग रहा था, जिसके मैंने इस इसी वजह से आपको बोला था कि बिल्कुल लास्ट में इसको देखें। तो चलिए, I hope कि आपको पूरा का पूरा लेक्चर, टीचिंग स्टाइल, पीडीएफ, सब कुछ पूरा कंटेंट आपको जेन्युइन तरीके से लगा होगा। और अगेन मैं यही बता देता हूँ, यदि आप एक HTEt के छात्र हैं या छात्रा हैं, अगर आपने इस पूरी वीडियो को अच्छे तरीके से देखा है और साथ में अगर आपने इसी पीडीएफ को एक बार रिवाइज किया है या अगर आप कर लोगे, साथ में आप थोड़े से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे, तो आपके 10 में से 10 101% आएंगे ही आएंगे। फिर भी यदि आपका कोई भी आपको कोई भी डाउट रह जाता है तो Telegram चैनल पर हमारे कॉन्टैक्ट्स दिए हुए हैं, तो आप डायरेक्टली मैसेजेस में बात कर सकते हो, तो आपका तुरंत साथ के साथ आपका रिप्लाई किया जाएगा। तो वैसे तो लगातार पौने दो घंटे कोई आसान बात नहीं होती कि लगातार एक ही जगह बैठकर पढ़ा जाए, लेकिन भाई दस नंबर का सवाल है। अगर आपके आते हैं 80 मार्क्स, अगर आपकी आपको REASONING नहीं आती, इस वीडियो को देखने के बाद आपकी REASONING क्लियर हो जाती तो भाई आप पास हो जाओगे, यह है आप सोचो। तो चलिए आपको ऑल the best. हाँ, एक बात इस वीडियो के को समाप्ति की तरफ ले जाते टाइम में आपको ज़रूर कहूँगा, हम में से हर एक का बैकग्राउंड अलग-अलग होता है। हमें नहीं पता होता कि सामने वाला कब से तैयारी कर रहा है, कितना उसने एफर्ट्स डाले हैं और क्या उसका बैकग्राउंड रहा है। तो आप सडनली किसी कोचिंग्स में जाकर, लाइब्रेरी में जाकर खुद की कंपैरिजन किसी और के साथ मत किया करो, या बहुत बार पड़ोसियों के साथ, रिश्तेदारों के साथ कि वो लग गया, वो लग गई, मैं नहीं लगा, मैं नहीं लगी। भाई टाइम आता है हर एक इंसान का। आपको क्या करना है, मेहनत करते रहो, मेहनत करते रहो, मेहनत करते रहो। सर कब तक भाई, जब तक जॉब नहीं मिल जाती। दिन रात पढ़ना है, मन लगा के पढ़ना है। यह नहीं कि किताबों पर हो, मन है ही नहीं, मन कहीं और ही घूम रहा है, शिमला हिमाचल की तरफ चला गया मन, या जहाँ भी आप लेके जाते हो। तो ऐसा नहीं करना है मेरे भाई, हर दिन अच्छे तरीके से पढ़ना है। माँ बाप जितना इन्वेस्ट कर रहे हैं या फिर आप खुद से भी कमा के कर रहे हो तो वैसे पैसे नहीं बनते, हर एक दिन मेहनत करनी पड़ती है। पैसे की अगर असली में काबिलियत आपको देखनी है या फिर पूछना है किसी से कि पैसों की कीमत क्या है, उस मजदूर से पूछो, उस मिस्त्री से पूछो, उस किसान से पूछो जिसकी पूरे दिन मेहनत करने के बाद पाँच सौ रुपये नहीं मिलते। पूरे दिन अपना शारीरिक श्रम करता है, शारीरिक पूरी मेहनत करता है, कुछ खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, कम एज में बड़ा लगने लग जाता है। और आपको तो एक कुर्सी मिली हुई है, माँ बाप पैसे दे रहे हैं या फिर जो पति दे रहा है या फिर जो भी आप खुद से कमा रहे हो, जो भी पैसे तो हैं आपके पास, एक कुर्सी है, ऊपर पंखा चलता है, गर्मियों में आपके लिए हीटर की व्यवस्था कर दी जाती है, अच्छे अच्छे आपको क्लोथ्स कपड़े दिए जा रहे हैं। बहुत सारे लोगों के पास गाड़ी होगी, गाड़ी नहीं तो बाइक होगी, अगर बाइक भी नहीं तो रोडवेज से तो आप आ ही रहे हो। अब तो फैसिलिटीज़ आपके घर पर भी है, गांव में लाइब्रेरी भी है, तो अच्छा खाना मिल रहा है, और क्या चाहिए। क्या आप अब कुर्सी पर बैठकर मेहनत भी नहीं कर सकते? तो फिर वो मेहनत कर लो जो कि एक मजदूर, एक किसान अपने खेतों में बारह या फिर दस घंटे करते हैं, पाँच सौ या चार सौ रुपये मिलते हैं। और उनसे कभी जाकर पूछना हो सकता है कि आप में से भी बहुत सारे लोगों के मम्मी पापा वही काम करते हो, तो उनसे ज़रा एक बार पूछना कि उन्होंने पूरी ज़िंदगी में एक्चुअल में किया क्या है, तब आपको बताएंगे कि हमने अपनी पूरी ज़िंदगी आप लोगों के लिए लगा दी। और आप हो आज कि खुद को डाउन फील करवा रहे हो किसी और को देखकर कि वो नौकरी लग गया, भाई वो नौकरी लग गई। तो हर एक इंसान का टाइम आता है, अपनी क्वालिफिकेशन पर ध्यान दीजिए, अपने एकेडमिक्स पूरी कीजिए, जो भी आपने चीज़ें की हैं, लेकिन अपने ऊपर पूरा विश्वास रखिए, यकीन कीजिए कि मैं जो पढ़ रहा हूँ, पढ़ रही हूँ, सही जगह से सही तरीके से पढ़ रहा हूँ।
अगर आप खुद के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे, थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करेंगे, हाँ पढ़ते टाइम दिमाग के अंदर कुछ भी मत लेके आना कि उसके पैसे देने हैं, उसके पास कॉल करनी है, नहीं भाई, फैल हो जाओगे, सही बोल रहा हूँ। ये तो जस्ट एक टेट पास करना है, इसके बाद एक और भी बड़ी चीज़ जो आपको एग्ज़ाम तक लेके जाएगी वो भी करना है, वो पेपर भी क्रैक करना है। पढ़ते रहिए और अपने पति के बारे में, पत्नी के बारे में, बच्चों, माँ बाप के बारे में, उनके बारे में हमेशा सोचिए कि इनको खुशी देनी है, समाज में थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन करना है। समाज में जो भी आपके पास आपको गाय दिखे, कुत्ते आपको दिखे, डॉगीज दिखे, जो भी जितना भी हो सके आपसे, जितना आप उनकी हेल्प करोगे, यकीन करना उतनी ही आप दिन दोगुनी रात चौगुनी आप तरक्की करोगे। खुद को हमेशा अच्छे तरीके से सजाकर, अपनी किताबों को सजाकर बढ़िया तरीके से, अगर किसी के साथ हेलो हाई भी करनी है तब भी अच्छे जेंटली तरीके से एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करो। अच्छी किताबें पढ़ो, अच्छे लोगों को सुनो, अच्छी संगत में रहो। जहां आपको लगता है कि ये लोग या किताब अच्छे नहीं है, छोड़ दो, अकेले बैठकर पढ़ लो। अगर अच्छे बनोगे तो अच्छे ही लोग आपको मिलेंगे। चलिए, सपने देखना बहुत अच्छी बात है और लगे रहिए, कभी रुकिएगा मत। यकीन करना कि आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। तो चलिए मिलते हैं इस वीडियो में, और दस नंबर के आपको बोला है, दस के दस आपके पक्के हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।